नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। UPPSC के लिए ये FULL LENGTH TEST SERIES हम आपके लिए लाए हैं। ये कंप्लीट, इसमें जैसा paper एग्जाम में आता है बिल्कुल वैसा ही यहाँ पे दिया जाएगा। डेढ़ सौ क्वेश्चन है, बिल्कुल latest पैटर्न के हिसाब से है। जो 2020 का जो है पैटर्न आपका, 2018 से जो पैटर्न चेंज हुआ था उसके हिसाब से कंप्लीट ये यहाँ पे है। इसमें सारे सेक्शन के क्वेश्चन है, polity, history, geography, economy, science, environment, current affair, सब कुछ, यूपी census, miscellaneous, सब कुछ। इसको आप पूरा अटेम्प्ट जरूर करिएगा, बहुत एफर्ट लगे हैं पहले क्वेश्चन बनाने में, ट्रांसलेट करने में, फिर उसको यहाँ पे डिकोड करने में, एक्सप्लेन करने में। पूरी स्टडी फॉर civil services की टीम का काम है ये। आप इसको भरपूर फायदा उठाइए। एक बस आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सारे वीडियो बिल्कुल फ्री थे, फ्री है, फ्री रहेंगे। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, कोई फीस नहीं है। हमारे कई सारे पेड ग्रुप चलते रहते हैं। आप अगर चाहें तो हमारे ए, दो नंबर है, eight five six four double eight zero five three zero, nine six nine six zero six six zero eight nine, उस पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। फ्री टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए अब ये देखिए आप पूरी ये जो 150 वाली क्वेश्चन की series है इसको सॉल्व करिए आप, और स्कोर बताना जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है।
Hey friends, welcome to Study for Civil Services. आप हमारे पेड ग्रुप के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन जान लीजिए, फिर हम स्टार्ट करेंगे अपने वीडियो के साथ। आप चाहें तो UPSC या किसी भी स्टेट psc के लिए इसको ज्वाइन कर सकते हैं। Test series and complete study material दोनों के ही ऑप्शंस अवेलेबल हैं। इससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। एंड अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, जो कि बिल्कुल फ्री है, तो उसे तुरंत से तुरंत ज्वाइन कर लीजिएगा। राइट, आइए अब हम स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन में बात की गई है 22वें विधि आयोग की। पहले स्टेटमेंट में कहा गया है इसका जो कार्यकाल है, अवधि, वो 5 वर्ष की होगी और ये 5 से इसमें अधिक अंशकालिक सदस्य नहीं होंगे। तो पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि इसकी अवधि जो होगी वो 3 वर्ष की होगी और इसमें अंशकालिक सदस्य 5 से अधिक नहीं होंगे। ये बात बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। इससे रिलेटेड मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देती हूँ। पहली बात तो विधि आयोग एक नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी होता है और इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा समय समय पर बनाया जाता है। इसका काम क्या होता है बेसिकली, ये रिव्यू करता है जो भी हमारे प्रेजेंट लॉज हैं और उनमें कुछ भी अगर रिफॉर्म्स करने होते हैं तो उसके लिए रिकमेंडेशन देता है। जैसे फॉर एग्जांपल इसने रिकमेंड किया हुआ है कि यूसीसी यानी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू किया जाए और लेजिस्लेटिव असेंबलीज और लोकसभा के बीच में इलेक्शंस जो हैं वो एक साथ कराए जाएँ। ठीक है, इस तरह के रिकमेंडेशंस इसके द्वारा दिए गए हैं। अब देख लेते हैं, पहला जो हमारा बना था इंडिपेंडेंस के बाद वो बना था 1955 में, लेकिन अगर हम इंडिपेंडेंस से पहले कंसीडर करें तो वो बना था 1834 में लॉर्ड मैकॉले के अंतर्गत। राइट, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स से थे इससे रिलेटेड। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अफगानिस्तान में शांति लाने के लिए समझौता यानी कि agreement for bringing peace to Afghanistan. आपको पता है यूएस की मिलिट्री काफ़ी टाइम से अफगानिस्तान में है, तो जो प्रेजेंट प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, उनका ये प्रयास है कि अफगानिस्तान से अब यूएस की मिलिट्री को वापस बुला लिया जाए। तो उसी के अंतर्गत इन्होंने ये अग्रीमेंट किया है। तो ये कहाँ पर हस्ताक्षरित हुआ? कहा गया है कि ये दोहा कतर में हस्ताक्षरित हुआ और इसके तहत क्या डिसाइड हुआ है कि तालिबान के सदस्यों को प्रतिबंधित सूची यानी कि जो सैंक्शंस लिस्ट है उससे हटाने के लिए अमेरिका अब यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में जाएगा। इसके साथ ही इसके अंतर्गत कैदी अदला बदली का भी प्रावधान है। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारे यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अब इसमें बात की गई है कि अमेरिकी राष्ट्रपति द्वारा मध्य पूर्व शांति योजना यानी कि मिडिल ईस्ट पीस प्लान जो लाया गया है, जो सुझाया गया है, उसके अंतर्गत कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। देखिए, इसके अंतर्गत इसराइल और पैलेस्टीन से रिलेटेड इन्होंने एक पीस प्लान दिया है और आपको पता है कि अमेरिका जो है वो प्रो इजरायली कंट्री है और डोनाल्ड ट्रंप काफ़ी ज़्यादा प्रो इजरायली हैं, उनके स्टेटमेंट्स में ये दिखता रहता है। तो यहाँ पर हम स्टेटमेंट्स देख लेते हैं। पहले पहला कहा गया है यरूशलेम जो है ये इसराइल की संप्रभु राजधानी होगी। यरूशलेम एक बहुत ही विवादित प्लेस है जिसको ये दोनों ही जो जगहें हैं इसराइल और पैलेस्टीन, ये दोनों अपनी राजधानी बनाने का प्रयास करते हैं और इन्होंने डिक्लेयर कर दिया है कि ये संप्रभु राजधानी इसराइल की होगी। पहला स्टेटमेंट ये कह रहा है। दूसरे में कह रहा है कि फ़िलिस्तीन को हाइफा और एश्दोद बंदरगाह में इस्तेमाल होने वाली जो भी सुविधाएं हैं उनका उपयोग करने और वहाँ उसका प्रबंधन करने की अनुमति कौन देगा? इसराइल। और इसराइल क्या करेगा? फ़िलिस्तीन की अधिभावी सुरक्षा जिम्मेदारी को बनाए रखेगा। मतलब यहाँ पर फ़िलिस्तीन अपने आप को एक इंडिपेंडेंट कंट्री घोषित करने का प्रयास कर रहे हैं और इसराइल उसको यहाँ पर बता रहे हैं ये कि उसको सुरक्षा प्रदान करेगा। तो यहाँ पर स्टेटमेंट्स हमारे ये तीनों करेक्ट हैं, लेकिन ये प्रो इजरायली भी हैं तो आप इनको स्टेटमेंट से समझ सकते हैं। करेक्ट ऑप्शन हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में बात की गई है राष्ट्रीय रणनीति की जो वित्तीय समावेशन के लिए लाई गई है, national strategy for financial inclusion. पहले में कहा गया है ये 2019 से 29 की अवधि के लिए है और इसके तहत वित्तीय समावेशन मापदंडों, पहुंच, उपयोग और गुणवत्ता की निगरानी के माध्यम से आवधिक मूल्यांकन की सिफारिश की गई है। दूसरा स्टेटमेंट हमारा सही है, पहला इनकरेक्ट है, ये 2019 से 2024 के लिए लाई गई है। वित्तीय समावेशन का मतलब आपको पता होगा और इन केस नहीं पता है तो मैं बता देती हूँ, जो वित्तीय सुविधाएं हैं उनको ग्रास रूट लेवल तक पहुंचाना, यानी कि हर इंसान तक वित्तीय सुविधाओं को पहुंचाना। इसका एक एग्जाम्पल दे देती हूँ, जनधन योजना। ठीक है, जनधन योजना वित्तीय समावेशन की दिशा में ही एक प्रयास था। यहाँ पर हमारा जो करेक्ट स्टेटमेंट होगा वो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देन अगले क्वेश्चन में बात की गई है तीसरे बोडो शांति समझौते की। इसके संदर्भ में पॉइंट्स देख लेते हैं। कहा गया ये केंद्र असम सरकार national democratic front of Bodoland के बीच हस्ताक्षरित हुआ है। पहाड़ियों में रहने वाले जो बोडो हैं उनको अनुसूचित पहाड़ी जनजाति का दर्जा दिया जाएगा और बोडो जो है वो असम की सहयोगी आधिकारिक भाषा हो जाएगी। यहाँ पर ये तीनों पॉइंट्स हमारे करेक्ट हैं। बोडोलैंड जो है वो असम का एक क्षेत्र है, इस जगह पर पड़ता है। मतलब फॉर एग्जाम्पल अगर आप ये असम का मैप मान लेते हैं तो इस क्षेत्र में वो पड़ता है। इसके अंतर्गत चार डिस्ट्रिक्ट्स हैं असम के। वो चार डिस्ट्रिक्ट्स हैं कोकराझर, चिरांग, बक्सा और उदलगिरी, ठीक है। तो ये जो चार डिस्ट्रिक्ट्स हैं ये यहाँ पर ऑटोनॉमस रीजन है। ये बनाया गया था 1993 के अग्रीमेंट के तहत एक ऑटोनॉमस रीजन, और 2003 में इसको एडमिनिस्टर करने के लिए इस क्षेत्र को एक बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल बनाई गई थी, जिसके अंतर्गत ये चार क्षेत्र आते हैं इस ऑटोनॉमस रीजन के अंतर्गत, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था। और 2020 में अभी फिर से इस अग्रीमेंट को 2003 वाले अग्रीमेंट को आगे बढ़ाया गया है। और लेकिन इनकी मांग क्या रही है हमेशा से कि इनको एक सेपरेट स्टेट चाहिए थी, ठीक है। तो एक सेपरेट स्टेट ना देकर इनको असम स्टेट के अंतर्गत ही एक ऑटोनॉमस रीजन बना दिया गया है। यहाँ पर हमारा जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो हो जाएगा हमारा option number D, option D correct है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। इसमें बात की गई है रामसर स्थलों में स्थलों की नव घोषित, अभी रिसेंटली घोषित हुए हैं रामसर साइट्स, तो उसमें से ही कौन सा सुमेलित है? नांगल वन्य जीव अभ्यारण्य, केशोपुर, नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य और समन पक्षी अभ्यारण्य, कोलेरू झील। देखिए ये चारों जो है वो रिसेंटली ऐड किए गए हैं। कोलेरू झील भी एक रामसर साइट है, लेकिन ये पहले ऐड की जा चुकी है। तो अभी जो रिसेंटली एडेड है उनके नाम हमें पता होने चाहिए। टेन अभी रिसेंटली ऐड हुए हैं, जिससे टोटल जो नंबर ऑफ रामसर साइट्स हैं इंडिया की वो हो गई हैं थर्टी सेवन, ठीक है। तो ये टेन में से महाराष्ट्र के हैं और पंजाब के हैं और यूपी के हैं। तो हम देख लेते हैं कौन कौन से हैं, सबके नाम देख लेते हैं रिसेंटली एडेड में। तो महाराष्ट्र का जो है वो है नांदूर, और ये महाराष्ट्र स्टेट से पहला रामसर स्थल है, ठीक है, तो इसलिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है। फिर पंजाब से जो है वो है केशोपुर, मियानी और बीस कंजर्वेशन रिजर्व, उसके बाद नांगल, ठीक है। देन आता है हमारा नेक्स्ट आता है, यहाँ पर से तीन हो गए हैं। देन उत्तर प्रदेश अगर हम देखें तो उत्तर प्रदेश के अंतर्गत आ जाएगा नवाबगंज, पार्वती आगरा, समन, समसपुर, संडई और सरसई नवर, ठीक है। तो ये हो गए सारे हमारे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, इनके नाम इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। तो यहाँ पर हमारा correct option one two three four हो गया, ऑप्शन नंबर सी। देखिए इस क्वेश्चन में मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देती हूँ। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा काफ़ी लंबे समय से अफ्रीकन चीतास को इंडिया लाने पर बैन लगा हुआ था, लेकिन रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने इसके लिए अनुमति दे दी है। तो इसके संदर्भ में काफ़ी ज़्यादा पॉइंट्स उठ रहे हैं, आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं, तो उससे रिलेटेड क्या आर्ग्यूमेंट्स लोग दे रहे हैं तो उनको हमें बताना है। पहला कहा जा रहा है कि लुप्त प्राय प्रजाति के लिए खतरा पैदा होगा और इससे अन्य जो मुख्य प्रजातियां हैं उनके साथ प्रतियोगिता बढ़ सकती है और ये एक अनुपयुक्त निवास स्थान होगा। तो अगर आपको ये नहीं भी पता है लेकिन आप इन आर्ग्यूमेंट्स को देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि ये तीनों ही आर्ग्यूमेंट्स दिए जा सकते हैं, इसलिए हमारा जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और इसके संबंध में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और भी है कि अफ्रीकन चीतास कौन सी अफ्रीकन कंट्री से लाए जा रहे हैं, वो है नामीबिया, यहाँ से लाए जाने की बात की जा रही है, राइट। तो ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है।
आगे देखते हैं, ऑस्ट्रेलियाई जंगलों में जो आग लगी थी उसका क्या कारण था? उसमें कहा गया है कि लंबे समय तक सूखा पड़ना, अनुकूल हिंद महासागर द्विध्रुव और अंटार्कटिका पर दुर्लभ समताप मंडल का गर्म होना, ये सारे ही रीजंस थे। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा। और ये जो ऑस्ट्रेलियाई के जंगलों में, ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में आग थी, इसको ब्लैक समर के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए। आगे देखते हैं, देखिए हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रही है, इससे रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। पहला कहा गया है ये एक प्रिस्क्रिप्शन ड्रग था, फिर ये एक एंटी मलेरियल ड्रग था, मतलब मलेरिया, मलेरिया के विरुद्ध इसका प्रयोग किया जाता है। उसका बाद कहा गया है कि इसका इस्तेमाल ल्यूपस एरिथोमेटोसिस रोग को ट्रीट करने के लिए किया जाता है और रूमेटॉइड अर्थराइटिस को ट्रीट करने के लिए किया जाता है। तो ये चारों ही बातें बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन हो जाएगा हमारा करेक्ट ऑप्शन नंबर डी। ये यूज़ किया जा रहा है कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध, लेकिन बेसिकली जो ये काम करता है वो इन चीज़ों के विरुद्ध करता है, मलेरिया के विरुद्ध और ल्यूपस एरिथोमेटोसिस और रूमेटॉइड अर्थराइटिस। ठीक है, आगे देखते हैं, तबलीगी जमात भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा है, तो इसके बारे में स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। पहला कह रहा है कि ये एक सुन्नी सुधारवादी आंदोलन है और ये मुसलमानों से पैगंबर की तरह रहने का आग्रह करता है। तो मैं आपको बता दूं कि ये सुधारवादी आंदोलन ना होकर ये कौन सा आंदोलन है, पुनरुत्थानवादी, राइट। देखिए सुधारवादी और पुनरुत्थानवादी यानी कि रिफॉर्मिस्ट ना होकर रिवाइवलिस्ट की बात करता है, रिवाइवलिस्ट आंदोलन है। डिफरेंस क्या है यहाँ पर, अगर आप थोड़ा सा हिस्ट्री से देखें तो आप सम-, समझेंगे राजा राम मोहन रॉय जो थे ये रिफॉर्म की बात करते थे, लेकिन जो दयाराम, दयानंद साहनी थे वो किसकी बात करते थे, वो रिवाइवल की बात करते थे। वो कहते थे वेदों की ओर लौट चलो, राइट। तो रिवाइवल मतलब पुरानी चीज़ों को वो वापस लाने की बात करते थे और रिफॉर्म यानी कि वो सुधार की बात करते थे। तो यहाँ पर ये डिफरेंस हो जाएगा। छोटा सा पॉइंट है लेकिन हम भूल जाते हैं कई बार, इसलिए मैंने आपको बता दिया है ये कौन सा सुधारवादी ना होकर ये पुनरुत्थानवादी आंदोलन था। और दूसरा स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं ऑपरेशन टर्ट शील्ड। पहला कहा गया है ये एक सेंट्रल प्रोग्राम है जो प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया लाया गया है एंडेंजर्ड टर्टल्स के, और ये सेंट्रल प्रोग्राम है कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए। ये वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट का प्रोग्राम है एंडेंजर्ड टर्टल्स के लिए, और ये वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट का प्रोग्राम है कोविड नाइन्टीन के लिए। देखिए टर्ट शील्ड से आपको पता चल रहा है कि ये टर्टल्स के लिए लाया गया होगा और ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही लाया गया है। लेकिन एक पॉइंट ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट इसको लाई है, लेकिन मेनली लाई किसके लिए है, वेस्ट बंगाल के लिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा टर्टल्स की जो स्मगलिंग वगैरह होती है वो इसी क्षेत्र से होती है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हाल ही में प्रशांत, पश्चिमी प्रशांत महासागर में एक देश स्थित है, उसने सन क्रीम को प्रतिबंध कर दिया है, प्रतिबंधित कर दिया है, ऐसा कहा गया है। तो यहाँ पर स्टेटमेंट्स दिए गए हैं उसके रिगार्डिंग। कहा गया है पापुआ न्यू गिनी वो ऐसा पहला देश बना है जिसने सनस्क्रीन को बैन कर दिया है, क्योंकि प्रवाल और समुद्री जीवन के लिए ये खतरा उत्पन्न करता है। फिर कहा गया है ऑक्सीबेंजोन सनस्क्रीन का एक घटक है जो प्रवाल भित्ति के लिए हानिकारक है। तो वो देश पापुआ न्यू गिनी ना होकर कौन सा है, पलाऊ।
ठीक है, पलाऊ ऐसा देश पहला बन गया है जिसने सनस्क्रीन्स को बैन कर दिया है। और क्यों बैन किया है? क्योंकि इसमें ऑक्सीबेंजोन नामक एक घटक होता है जो काफ़ी हानिकारक माना जाता है प्रवाल के लिए। तो ये ध्यान रखिएगा, ऑक्सीबेंजोन के चक्कर में बैन किया है। ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। फिर आगे बढ़ते हैं। भारत में ई कॉमर्स पर मार्केट स्टडी, कुंजी और कुंजी निष्कर्ष और अवलोकन, इस शीर्षक से, यानी कि market study on e commerce in India की फाइंडिंग्स एंड ऑब्जर्वेशंस, इस रिपोर्ट को किसने रिलीज किया है? तो इस रिपोर्ट को रिलीज किया गया है भारत के प्रतिस्पर्धा आयोग के द्वारा, राइट। मतलब यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए, रिसेंटली रिवाइज की गई है इंडिया के द्वारा अपनी एफडीआई पॉलिसी, और इसके तहत किया गया, कहा गया है कि कई कंट्रीज अब ऐसी होंगी जो इन्वेस्ट कर सकेंगी इंडिया में केवल अप्रूवल रूट के माध्यम से, ठीक है। यानी कि अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से उनको परमिशन लेनी होगी एफडीआई में इन्वेस्ट करने के लिए। तो कौन से वो देश हैं? तो अगर आपने रिसेंटली न्यूज़ देखी हो तो आपको पता होगा कि चाइनीज़ जो कंपनीज़ हैं वो इंडियन कंपनीज़ के काफ़ी ज़्यादा शेयर्स वगैरह खरीद रही हैं, काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रही हैं बेसिकली। तो इंडिया ने अपनी पॉलिसी को रिवाइज़ किया है और ऐसा कहा है कि जो भी कंट्री इंडिया के साथ लैंड बॉर्डर शेयर करती है, जो भी कंट्री लैंड बॉर्डर शेयर करती है, अब वो एफडीआई किसके माध्यम से करेगी? अप्रूवल रूट के माध्यम से। दो रूट्स होते हैं एफडीआई के लिए, एक हो गया अप्रूवल, दूसरा हो गया ऑटोमेटिक, ठीक है। ऑटोमेटिक में सरकार की परमिशन की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन अप्रूवल में यानी कि गवर्नमेंट की ज़रूरत होती है, अप्रूवल की ज़रूरत होती है। तो ऐसा इसी चाइना को ही ध्यान में रखकर ऐसा किया गया है। तो अब हम ऑप्शंस देख लेते हैं यहाँ पर। यहाँ पर कहा गया है भूटान, म्यांमार, नेपाल, चीन और श्रीलंका। तो लैंड बॉर्डर ये चारों शेयर करते हैं, श्रीलंका नहीं करता है। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? One, two, three and four, option D correct हो जाएगा। में बात की गई है पिक्स यानी कि पोस्ट इंटेंसिव केयर सिंड्रोम की। पहला स्टेटमेंट है कि कुछ कोविड नाइन्टीन रोगी आईसीयू छोड़ने के बाद पिक्स से पीड़ित हो सकते हैं या गंभीर बीमारी के बाद पैदा होता है और शारीरिक, संज्ञानात्मक, मानसिक स्वास्थ्य स्थिति में नए या बिगड़ते हुए नुकसान के रूप में इसको परिभाषित किया जाता है, यानी कि एज अ न्यू और worsening impairment in physical, cognitive और मेंटल हेल्थ स्टेटस। इसमें हमको गलत कथन बताना है, ये तीनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, इसलिए ऑप्शन हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में बात की गई है कि मुंबई का जो रेलवे स्टेशन है इसमें मास सैनिटाइजेशन टनल स्थापित किया गया है, जो भारत का पहला रेलवे स्टेशन बन गया है ऐसा करने वाला, और इसकी जो टनल की दूरी है उसको 10 मिनट में कवर किया जा सकता है। पहला स्टेटमेंट हमारा इनकरेक्ट है क्योंकि अहमदाबाद वो पहला रेलवे स्टेशन है जिसने ऐसा मास सैनिटाइजेशन टनल स्थापित किया है और इसकी दूरी को 10 मिनट में नहीं 10 सेकंड में कवर किया जा सकता है, इसलिए जो ऑप्शन करेक्ट है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आईसीएमआर, आईसीएमआर काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा है, आपने सुना होगा। Indian Council of Medical Research, ICMR का फुल फॉर्म है। ये मेडिकल रिसर्च से रिलेटेड एक दुनिया की काफ़ी बड़ी और सबसे पुराने ऑर्गेनाइजेशंस में एक है, ठीक है। 1911 में इसकी स्थापना की गई थी, तब इसका नाम क्या रखा गया था? आईआरएफए, यानी कि इंडियन रिसर्च फंड एसोसिएशन। लेकिन इंडिपेंडेंस के बाद 1949 में आईआरएफए का नाम क्या बदल कर कर दिया गया था? आईसीएमआर, राइट। तो ये हमने देख लिया, अब पॉइंट्स देख लेते हैं। इसमें कहा गया है कि आईसीएमआर ने पूल्ड परीक्षण दिशा निर्देश में अधिकतम क्या कहा है, पाँच नमूनों की सिफारिश की है और उसके बाद इस पद्धति का उपयोग उन क्षेत्रों में किया जा सकता है जहां पर कोविड नाइन्टीन का प्रचलन अधिक हो। देखिए पूल्ड परीक्षण क्या है, पूल टेस्टिंग एडवाइजरी, जिसमें से कई लोगों का एक साथ सैंपल लेकर test करने की प्रक्रिया। तो आईसीएमआर ने क्या कहा है, कितने नमूनों की सिफारिश की है इसके तहत? इसके तहत आईसीएमआर ने की है पाँच नमूनों की सिफारिश, बिल्कुल सही बात है ये, लेकिन ये प्रचलन, इसका प्रचलन उन्हीं क्षेत्रों में होगा जहां पर कोविड नाइन्टीन अधिक ना होकर कम हो, ठीक है, उन्हीं क्षेत्रों में इसका उपयोग किया जाएगा जहां पर कोविड नाइन्टीन कम हो। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन केवल एक है, मतलब पाँच नमूने एक साथ लिए जा सकते हैं और इस तकनीक का प्रयोग उन क्षेत्रों में होगा जहाँ पर कोविड नाइन्टीन के मरीजों की संख्या कम पाई जाती हो। आगे देखते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दक्षिण एशिया आर्थिक focus report, South Asia economic focus report से संबंधित पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है कि 2020-21 में भारतीय अर्थव्यवस्था में डेढ़ से 2.8% की वृद्धि का अनुमान है और भारत आज़ादी के बाद से ये सबसे खराब विकास प्रदर्शन दर्ज कर सकता है। देखिए यहाँ पर हमारा पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, लेकिन दूसरा इनकरेक्ट है क्योंकि ऐसा 1991 के लिबरलाइजेशन के बाद सबसे खराब प्रदर्शन होगा, ना कि आज़ादी के बाद। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। फिर आगे बढ़ते हैं। पहला स्टेटमेंट दिया गया है यहाँ पर फॉल आर्मी वॉर्म से रिलेटेड, जो रिसेंटली न्यूज़ में था। इसको कहा गया है कि ये एक कीट है और इसने असम में खड़ी फसलों पर हमला किया है। ये उत्तर और दक्षिण अमेरिका का मूल निवासी है। तो इसमें हमारा कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट होगा? ये तीनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देन विधायकों के वेतन में कटौती के बारे में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है संसद सदस्य वेतन भत्ते और पेंशन अधिनियम 1954 में संशोधन के लिए एक अध्यादेश पारित किया गया है और ये तीन साल के लिए उनके वेतन को 35% तक कम कर देगा और ये एक मई से लागू होगा। तो कौन सा यहाँ पर स्टेटमेंट हमारा सही होगा? यहाँ पर जो स्टेटमेंट सही है वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। पहला स्टेटमेंट एकदम सही है, लेकिन दूसरा स्टेटमेंट हमारा इनकरेक्ट है क्योंकि ये तीस प्रतिशत की कमी करेगा और कितने वर्ष के लिए? केवल एक साल के बात की गई है इसके अंतर्गत। और दूसरा जो तीसरा स्टेटमेंट है वो लागू कब से होगा? एक अप्रैल से, ना कि एक मई से, ठीक है। तो केवल पहला स्टेटमेंट यहाँ पर हमारा करेक्ट था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात की गई है अभ्यास एनसीसी योगदान।
किसके द्वारा शुरू किया गया है? ये शुरू किया गया है रक्षा मंत्रालय के द्वारा, ठीक है। इस क्वेश्चन में कहा गया है न्यूयॉर्क में मलायन बाघ कोविड नाइन्टीन से संक्रमित हुआ है रिसेंटली और आईयूसीएन जो है उसकी क्रिटिकली एंडेंजर्ड लिस्ट में ये शामिल है। तो ये दोनों ही पॉइंट्स बिल्कुल सही हैं। ये ऐसा पहला बाघ है जो कोविड नाइन्टीन से संक्रमित हुआ है, इसलिए काफ़ी ज़्यादा चर्चा में था। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। फिर हम देखते हैं कि सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा एक रिसेंटली डेटा रिलीज़ किया गया है, उससे रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट गलत है। पहला कहा गया है दिल्ली में प्रदूषण का स्तर जो है वो पाँच साल के सबसे निचले स्तर पर आ गया है और पीएम टेन के स्तर में चवालीस प्रतिशत की कमी देखी गई है। तो ये दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, लेकिन यहाँ पर हमसे इनकरेक्ट पूछा गया है तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राइट। आगे बढ़ते हैं, करुणा पहल से रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है ये सेंट्रल civil services ऑफिसर्स के द्वारा गठित है और ये इसका फुल फॉर्म है civil services associations reach to support in natural disasters. ये दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देन सामाजिक टीके यानी सोशल वैक्सीन से रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है इसके इंपॉर्टेंट घटक यानी कंपोनेंट्स क्या होंगे। तो सोशल वैक्सीन से रिलेटेड मैं पॉइंट आपको कुछ बता देती हूँ। पहली बात तो आपको पता है कि कोविड नाइन्टीन के लिए हमारे सामने कोई भी अभी वैक्सीन नहीं है, तो सामाजिक तौर पर हम कुछ परिवर्तन कर रहे हैं, जैसे हम फॉलो कर रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग, ठीक है। जनरली हम ये चीज़ों को फॉलो नहीं करते हैं, तो ये जो सोसाइटी में जो बिहेवियरल चेंज की बात हो रही है उसी को सोशल वैक्सीन का नाम दिया गया है और ऐसा काफ़ी समय में यूज़ किया जा चुका है पहले भी, ठीक है। तो यहाँ पर पहला पॉइंट जो है, जैसे एचआईवी के विरुद्ध सोशल वैक्सीन का यूज़ हुआ था, यानी उस समय पर जब एचआईवी आया था तो कुछ बिहेवियरल चेंजेस हुए थे, लाए गए थे, जिनको लोगों से कहा गया था कि आप इनको फॉलो कीजिए ताकि एचआईवी का प्रसार ना हो। तो यहाँ पर हम इसके कंपोनेंट्स देख लेते हैं, क्या लिखा हुआ है कि सामाजिक और व्यवहार में परिवर्तन संचार रणनीतियाँ हैं ये, और सूचना, शिक्षा और संचार का प्रसार, इसके आवश्यक घटक हमें बताने हैं। तो इसमें दोनों ही इसके आवश्यक घटक हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कहा गया है प्रथम संशोधन अधिनियम के द्वारा संविधान में कौन सा अनुच्छेद जोड़ा गया था। तो प्रथम संविधान संशोधन के द्वारा कौन सा जोड़ा गया था? ये जोड़ा गया था आर्टिकल थर्टी वन सी, राइट, और इसको जोड़ा गया था, सॉरी आर्टिकल थर्टी वन सी जो है उसको जोड़ा गया था ट्वेंटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा, और थर्टी वन ए और थर्टी वन बी ये जोड़े गए थे, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा प्रथम संविधान संशोधन के द्वारा। पहले इन दोनों को जोड़ा गया था और इसको जोड़ा गया था पच्चीसवें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
इसमें कहा गया है दल बदल विरोधी कानून के तहत अपवाद क्या है। तो पहले स्टेटमेंट्स देख लेते हैं। कहा गया है कि यदि दो राजनीतिक दलों के बीच विलय होता है और दो तिहाई सदस्य विलय के लिए सहमत होते हैं तो वे अयोग्य नहीं माने जाएंगे। फिर दूसरी बात कही गई है कि यदि कोई व्यक्ति लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में चुना जाता है तो वो जो है वो उस दल से इस्तीफा दे सकता है और पदत्याग के पश्चात के फिर उस दल में शामिल हो सकता है। तो यहाँ पर दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं। ये दल बदल जो कानून है उसका अपवाद है, उसके लिए ये एक्सेप्शंस हैं। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देन जो आर्टिकल 131 है उसका क्या महत्व है? पहले में कहा गया है ये भारत को अर्ध संघीय संवैधानिक संरचना के बारे में बताता है, राज्यों के बीच विवादों को हल करता है और केंद्र अधिक शक्तिशाली हो जाता है इसके अंतर्गत। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर हमारा करेक्ट होगा? ऑप्शन बी सही होगा, केंद्र इसमें अधिक शक्तिशाली होता है, ऐसा कोई भी बात नहीं है इसके अंतर्गत। ठीक है, देन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किस अनुच्छेद में अखिल भारतीय न्यायिक सिविल सेवा को शामिल करने के लिए संशोधन किया गया था? तो आर्टिकल 312। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में बात की गई है कि कौन सी ऐसी समिति है जो राजनीति के अपराधीकरण यानी क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स से संबंधित है, संथानम समिति या वोहरा समिति? तो कौन सी संबंधित है यहाँ पर? ये दोनों ही संबंधित हैं। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। इस क्वेश्चन में इनर लाइन परमिट से रिलेटेड स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। कहा गया ये एक यात्रा दस्तावेज है, ये तीन उत्तर पूर्वी राज्यों में लागू है और इसकी जो अवधारणा है वो बंगाल पूर्वी सीमांत विनियमन अधिनियम 1873 से उपजी है। तो इसमें हमारा जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो पहला स्टेटमेंट सही है, तीसरा सही है। ये तीन राज्यों में ना होकर ये चार राज्यों में लागू है। अरुणाचल प्रदेश हो गया एक, दूसरा हो गया मिजोरम, तीसरा हो गया मणिपुर और चौथा हो गया नागालैंड। ठीक है, तो इन राज्यों में इसको लागू किया गया है और इसके लिए परमिशन किससे लेनी पड़ती है? स्टेट गवर्नमेंट से। स्टेट गवर्नमेंट जब आपको परमिशन देगी तभी आप इन राज्यों के अंदर जा सकते हैं और सिर्फ यात्रा करने जा सकते हैं, ना कि वहाँ पर रहने बसने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें कहा गया है आर्टिकल 82 के अंतर्गत ही संसद हर जनगणना के बाद परिसीमन अधिनियम लागू करती है और आर्टिकल 170 के अंतर्गत क्या होता है, राज्यों को परिसीमन अधिनियम के अनुसार क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, सी ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। ये आर्टिकल्स देख लीजिए, 82 के अंतर्गत संसद करती है और आर्टिकल 170 के अंतर्गत कौन करता है, राज्य करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है भारतीय संसदीय समूह यानी इंडियन पार्लियामेंट्री ग्रुप से रिलेटेड। इसमें कहा गया ये एक स्वायत्त निकाय है, ऑटोनॉमस बॉडी है, 1949 में गठन हुआ है और इसका अध्यक्ष पदेन अध्यक्ष कौन होता है, लोकसभा का अध्यक्ष, और सदस्यता सभी सदस्यों के लिए इसमें खुली नहीं होती है। ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि इसकी सदस्यता सभी सदस्यों के लिए यानी सभी एमपीज के लिए खुली होती है। टॉप थ्री स्टेटमेंट्स हमारे सही हैं, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा A, one two and three.
आगे बढ़ते हैं। इसमें बात की गई है भारतीय राजनीतिक प्रणाली में सर्वोच्च न्यायालय की महत्वपूर्ण भूमिका सौंपी गई है। तो उसमें कौन कौन सी महत्वपूर्ण भूमिकाएं हैं? यह एक संघीय न्यायालय है, नागरिकों के मौलिक अधिकारों का उत्तरदायी है और संविधान का संरक्षक है। तो यहाँ पर ये तीनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसमें देखते हैं, इसमें कहा गया है जो सुप्रीम कोर्ट है वो केवल फंडामेंटल राइट्स के प्रवर्तन के लिए, मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए रिट जारी कर सकता है और जो हाई कोर्ट है वो भी केवल मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए रिट को जारी कर सकता है। तो पहला जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है, लेकिन हाई कोर्ट जो है वो मौलिक अधिकारों के अतिरिक्त भी रिट को जारी कर सकता है। कोई अतिरिक्त मामला होगा उसके लिए भी रिट को जारी कर सकता है, इसलिए स्टेटमेंट फर्स्ट करेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट है, ऑप्शन ए होगा। ठीक है, तो आप इससे ये भी समझ सकते हैं कि रिट जारी करने की जो शक्ति है वो उच्च न्यायालय को ज़्यादा दी गई है इन कंपैरिजन टू सर्वोच्च न्यायालय। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में बात की गई है कि कौन सी कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड के रूप में सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति है। तो ऑप्शंस देख लेते हैं। पहले में कहा गया है सुप्रीम कोर्ट के निर्णय, कार्यवाही और कृत्यों को सदा स्मृति और गवाही के लिए दर्ज किया जाता है और इसमें न्यायालय की अवमानना के लिए दंडित करने की शक्ति है। तो ये दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक, फिर बात की गई है आपराधिक अवमानना यानी क्रिमिनल कंटेम्प्ट। तो इसमें कहा गया है कि किसी न्यायालय के अधिकार के प्रति असम्मान व्यक्त करना या न्यायिक कार्यवाही की नियत जो कार्यप्रणाली है उसमें हस्तक्षेप करना और न्याय प्रशासन को किसी अन्य तरीके से बाधित करना। इसके अलावा जो न्यायिक अधिनियम और सामग्री है उसको उचित और तर्कसंगत उसकी आलोचना करना। तो इसमें क्रिमिनल कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कौन सा होगा? First three criminal court of contempt होंगे, लेकिन चौथा नहीं होगा। ठीक है, ये इसके अंतर्गत नहीं आता है क्योंकि आप उसकी उचित और तर्कसंगत आलोचना कर सकते हैं। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी यानी one two and three. Then फिर आता है जनहित याचिका पीआईएल पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के संबंध में कहा गया है इसका वास्तविक उद्देश्य क्या है। तो इसका वास्तविक उद्देश्य पहले स्टेटमेंट्स देख लेते हैं कि कानून के शासन का एक संकेत है ये, और समाज के सामाजिक और आर्थिक रूप से जो भी कमजोर वर्ग हैं उनके लिए न्याय को प्रभावी उन तक पहुंचना, पहुंचाने का प्रयास करना और मौलिक जो अधिकार हैं उनको सार्थक एहसास करवाना। ठीक है, तो ये सभी इसके उद्देश्य हैं पीआईएल के। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यपाल अध्यादेश ला सकते हैं, कब ला सकते हैं? विधानसभा सत्र में नहीं हो, अगर एक सदनीय विधानमंडल है और राज्य के दोनों सदन सत्र में ना हो, और केवल विधान परिषद यानी जब द्विसदनीय विधानमंडल हो तब सत्र में हो। तो कब ला सकते हैं राज्यपाल अध्यादेश? इन तीनों ही दशा में ला सकते हैं, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट में बात की गई है कौन सी मुख्यमंत्री की शक्तियाँ हैं। पहले में कहा गया है मंत्रियों को विभागों को आवंटन करना, फिर एक मंत्री का इस्तीफा देने के लिए कहना, किसी को कहना, और महाधिवक्ता नियुक्त करना यानी कि एडवोकेट जनरल, और फिर सरकार का मुख्य प्रवक्ता होना। तो इसमें कौन सा बात हमारा स्टेटमेंट सही होगा? वन, टू एंड फोर। महाधिवक्ता को कौन नियुक्त करता है ये आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, इसको मैं नहीं बताऊंगी यहाँ पर, जल्दी से लिखकर बताइए क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। एडवोकेट जनरल को अपॉइंट कौन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अशफाक उल्लाह खान के संबंध में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है काकोरी षड्यंत्र मामले में उनको मौत की सज़ा सुनाई गई थी और इन्होंने ही हसरत उपनाम से ज़्यादातर उर्दू में और कुछ हिंदी में कविताओं की रचना की है। देन कहा गया है इनका जन्म शाहजहांपुर में हुआ था यूपी के। तो कौन सा स्टेटमेंट हमारा यहाँ पर सही होगा? यहाँ पर ये तीनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं। देखिए ये स्टेटमेंट्स हमें यहाँ पर दी हुई हैं, लेकिन अगर आपसे एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि हसरत उपनाम से किसने कविताओं की रचना की है, तो आपको पता होना चाहिए अशफाक उल्लाह खान ने, राइट। तो ये स्टेटमेंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आपको नहीं पता है तो ध्यान से देखते हुए चलिएगा। अगले क्वेश्चन में कहा गया है हमें मुगल सम्राट को पहचानना है, कौन सा था? वह एक मुगल सम्राट का सबसे बड़ा पुत्र था जिसने उसे शहजादा बुलंद इकबाल की उपाधि दी थी। इतालवी यात्री जो थे, इटली के यात्री मनुची ने अपनी पुस्तक ट्रैवल्स ऑफ मनुची में उसकी मृत्यु का विवरण दिया है। तो किसके बारे में कहा है, वो कौन सा राजकुमार था मुगल? ये कहा गया है दारा शिकोह के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट, साइमन कमीशन के विरोध प्रदर्शन में किसने भाग लिया था? जवाहरलाल नेहरू, जीबी पंत और लाला लाजपत राय, इन तीनों लोगों ने ही भाग लिया था, इसलिए ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। फिर इसमें बात की गई है स्वामी आनंद तीर्थ के संबंध में। वे केरल के पय्यनूर में जातिवाद के खिलाफ पहले सुधारकों में से एक थे, ठीक है, स्वामी आनंद तीर्थ। उसके बाद कहा गया है इन्हें नारायण गुरु द्वारा स्वामी आनंद तीर्थ की उपाधि दी गई थी या नाम दिया गया था। देन यहाँ पर हमारा जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये दोनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। इसमें बृहदेश्वर मंदिर के संबंध में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है तंजावुर तमिलनाडु में है, पेरियार नदी के तट पर है, राजराज प्रथम, प्रथम ने इसको बनवाया था और ये नागर शैली का एक उदाहरण है। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा पहला स्टेटमेंट और तीसरा स्टेटमेंट करेक्ट है, लेकिन ये गलत है क्योंकि ये पेरियार नदी के तट पर नहीं है। ये कौन सी नदी के तट पर है? ये है कावेरी नदी के तट पर। उसके बाद ये नागर शैली में नहीं है, अगर आपको पता है तो नागर शैली नहीं है साउथ इंडिया की। कौन सी शैली है साउथ इंडिया की? द्रविडियन, ठीक है। तो ये द्रविडियन शैली में है, यानी द्रविड़ शैली में। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन में बात की गई है कि 1942 में देश भर में व्यक्तिगत सत्याग्रह करने वाले कांग्रेसियों के पीछे क्या कारण था?
पहला स्टेटमेंट दिया गया है कि राष्ट्रीय सरकार की जो कांग्रेस की मांग को अस्वीकार कर दिया गया था और युद्ध के खिलाफ बोलने की स्वतंत्रता से इनकार किया गया था और गांधी जी ने सत्याग्रह की पेशकश की ताकि सरकार को शर्मिंदा किया जा सके। तो इसमें से कौन सा रीज़न था? ऑप्शन हमारा फर्स्ट और सेकंड होगा, यानी स्टेटमेंट फर्स्ट और सेकंड होंगे। गांधी जी ने किसी को भी शर्मिंदा करने का प्रयास नहीं किया था, ठीक है, उनका सत्याग्रह की पेशकश शर्मिंदा करने का प्रयास नहीं कहा जा सकता, इसलिए ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट होगा। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय सेना के बारे में पॉइंट्स दिए गए हैं, कौन सा कथन सही बताना है। इसमें कहा गया है भारतीय राष्ट्रीय सेना यानी इंडियन नेशनल आर्मी, तो आईएनए, ठीक है। कहा गया है मलय में रास बिहारी बोस ने इसका, इसकी कल्पना की थी। उसके बाद दक्षिण पूर्व एशिया के भारतीय निवासी और जापान में भारतीय युद्धबंदी आईएनए में काफ़ी संख्या में शामिल हुए थे और इसका मुख्यालय टोक्यो में था और महिला रेजिमेंटों का निर्माण भी इसके अंदर किया गया था। तो हमें इसमें बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो जो पहला स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है क्योंकि ये मोहन सिंह ने की थी, ठीक है। और इसमें बात की गई है आईएनए का मुख्यालय टोक्यो में था, टोक्यो में नहीं था, ये रंगून में था और सिंगापुर में था, ना कि टोक्यो में, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा यहाँ पर हमारा? ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। एंड अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें इनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है इन इवेंट्स को। पहला है गुरु का बाग मोर्चा, ये हुआ था 1922 में, ठीक है। वाइकोम सत्याग्रह 1924-25 में। काकोरी मामला कब हुआ था आप जल्दी से बताइए। ये हुआ 1925 में, ठीक है। और ये हमारी हुई 1928 में नेहरू रिपोर्ट आई थी, ये 1924, 25 और ये 1922। तो हमारा जो करेक्ट सीक्वेंस होगा वो हो जाएगा 1 2 3 एंड 4, राइट। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। देन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है कि हमें मैच करने हैं इनको, तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा पहले ये देख लेते हैं। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इंडियन जूट मिल्स एसोसिएशन 84 से मैच हो जाएगा, 1884 से। The Victoria Jubilee Technical Institute 1887 से हो जाएगा। And Tata Iron and Steel Company 1907 और द इंडस-, इंडियन इंडस्ट्रियल कमीशन 1916। तो इसको एक बार देख लीजिएगा, रखने की कोशिश कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारी फिफ्टीएथ क्वेश्चन में बात की गई है सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय वन कानूनों की अवहेलना कहाँ पर की गई थी, तो किस क्षेत्र में की गई थी? ये की गई थी महाराष्ट्र, कर्नाटक और मध्य प्रांत में। देन लाला लाजपत राय के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है 1897 में, 1897 में हिंदू राहत आंदोलन की इन्होंने स्थापना की थी, हिंदू रिलीफ मूवमेंट, और 1917 में Indian Home Rule League of America की इन्होंने स्थापना की थी। तो ये दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, ये शायद पॉइंट्स आपको ना पता हो तो इनको ध्यान से देखिएगा।
आगे बढ़ते हैं, फिर बात की गई है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे सत्र के बारे में। कहा गया है there was a merger between INC and National Conference. इस सत्र में मर्जर हुआ था आईएनसी और नेशनल कॉन्फ्रेंस का। राजेंद्र लाल मित्र इस समय पर लोकल रिसेप्शन कमेटी के प्रेसिडेंट थे और इस जो सत्र को अध्यक्षता की गई थी वो की गई थी दादा भाई नारोजी के द्वारा। तो कौन सा स्टेटमेंट हमारा यहाँ पर सही होगा? ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारे बिल्कुल सही हैं। ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, देन आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन में आते हैं। इसमें कहा गया है अनुशीलन समिति का की लंदन और पेरिस में शाखाएं थी और भारत माता सोसाइटी कहाँ पर बनी थी? बंगाल में। तो पहला स्टेटमेंट हमारा बिल्कुल सही है, लेकिन भारत माता जो सोसाइटी थी वो पंजाब में बनी थी, ना कि बंगाल में। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A. Then Bharat में किस यूरोपीय संगठन ने इल्बर्ट बिल के खिलाफ आंदोलन चलाया? यूरोपीय संगठन की बात हो रही है यहाँ पर, तो कौन सा वो संगठन था? वो संगठन था यूरोपीय रक्षा संघ यानी European Defence Association, right. Then अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। इसमें कहा गया है सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी का कौन सदस्य था, कौन पार्ट था? तो जी के गोखले और अप्पाजी द्रविड़, जी के देवधर और अनंत पटवर्धन, ये चारों लोग ही पार्ट थे, समाज भारत सेवक समाज का हिस्सा थे, इसलिए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। गांधी जी ने कौन सा प्रमुख नेता हिमालय जैसा लगता था गांधी जी को? वो लगते थे फिरोज शाह मेहता। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर है Firoz Shah Mehta. Then next question को देखते हैं। अगले क्वेश्चन में बात की गई है कि पहला स्टेटमेंट दिया गया है एजर्शन और दूसरा रीजन दिया गया है। कहा गया है प्रथम विश्व युद्ध के दौरान गांधी और तिलक दोनों ने जर्मन सेनाओं के खिलाफ लड़ने के लिए ब्रिटिश सेना के लिए धन, स्वयंसेवक और सामग्री जुटाने का काम किया था। तिलक नहीं चाहते थे कि जर्मनी और तुर्की तानाशाही गठबंधन का विजय हो। तो स्टेटमेंट पहला करेक्ट है कि नहीं? पहला स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है और दूसरा जो स्टेटमेंट है रीजन, वो भी बिल्कुल करेक्ट है और ये रीजन भी इसका होगा, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। दोनों ही सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या है, राइट। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में कहा गया है इनमें से कौन से कौन से नेताओं में से किसने हिंदू और मुसलमानों के बीच घनिष्ठ संबंधों पर जोर दिया था? कौन से ऐसे नेता थे? तो कौन से वो नेता थे? नाम दिए गए हैं सर आगा खान, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, डॉक्टर अंसारी और हकीम अजमल खान। यहाँ हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी two, three and four correct होंगे, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, गांधी जी के पहले राजनीतिक भाषण के बारे में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है ये 1916 में बनारस में दिया गया था। ये आधारशिला रखने के लिए लॉर्ड चेम्सफोर्ड वहाँ पर मौजूद थे, ठीक है, यानी कि वहाँ पर फाउंडेशन स्टोन रखने 1960 में बीएचयू के फाउंडेशन स्टोन रखने के लिए गांधी जी वहाँ पर गए थे। तो उसमें लॉर्ड चेम्सफोर्ड भी मौजूद थे। नेक्स्ट कहा गया है, गांधी जी ने राष्ट्रभाषा के रूप में हिंदी को अपनाने के लिए यहाँ पर बलपूर्वक दलील दी थी। तो ये पॉइंट यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही है, लेकिन लॉर्ड चेम्सफोर्ड नहीं थे वहाँ पर। वहाँ पर कौन थे इस समय पर? 1960 में हमारे वाइसरॉय कौन थे? लॉर्ड हार्डिंग, राइट। तो सेकंड स्टेटमेंट अगर आप थोड़ा सा ध्यान दें तो करेक्ट हो जाता कि आपको पता होता कौन उस समय पर हमारे वाइसरॉय थे। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि गांधी जी ने अपना पहला कहाँ पर दिया था राजनीतिक भाषण, तो वो बनारस में दिया था 1916 में, बनारस में बीएचयू में दिया था। बीएचयू का फाउंडेशन स्टोन रखने के लिए जब वहाँ पर एक मीटिंग बुलाई गई थी, मतलब मीटिंग इन द सेंस एक आयो, कार्यक्रम आयोजित किया गया था। इस क्वेश्चन को देखते हैं, इसमें क्या कहा गया है, फरवरी 1922 में ड्यूक ऑफ कनॉट ने मॉन्टफोर्ट सुधार का उद्घाटन करने के लिए भारत का दौरा किया था और विट्ठल भाई पटेल जो थे वो स्वराज पार्टी का हिस्सा थे। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर हमारा सही है? दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं मूडी मैन समिति। कहा गया है मूडी मैन समिति के संबंध में इस समिति में चार भारतीय सदस्य थे। इसकी रिपोर्ट 1925 में प्रस्तुत की गई थी। इसने भारत सरकार अधिनियम 1909 में मूलभूत परिवर्तन की सिफारिश की थी। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर हमारा सही है? फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट सही है, तीसरा गलत है क्योंकि इसने किसके रिलेशन में सिफारिशें की थी, वो की थी भारत सरकार अधिनियम 1919, ना कि 1909, ठीक है। फिर हम देखते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन के संदर्भ में कहा गया है नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस यानी कि उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत को छोड़कर मुसलमान इस आंदोलन में शामिल नहीं हुए थे और 1935 में सविनय अवज्ञा आंदोलन को वापस ले लिया गया था। तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, 1934 में इसको वापस लिया गया था, ना कि 35 में, ठीक है। देन हमें फिर से इनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। मुजफ्फरपुर षड्यंत्र मामला 1908 में हुआ था, इसका ईयर है 1908। फिर हम देखते हैं दिल्ली षड्यंत्र मामला 1912 और पेशावर षड्यंत्र मामला 1922 से 27 तक चला था। फिर मेरठ षड्यंत्र मामला हमने इसको डिस्कस किया था लास्ट अपने टेस्ट सीरीज में 1929 में। तो ये इसका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्या हो जाएगा, one two three and four, correct option होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे देखते हैं, इसमें कहा गया है कौन सा दिए गए स्थानीय कारण से सुमेलित है। नीचे दिए गए आंदोलन और उसमें जो कारण दिए गए हैं कौन सा सुमेलित है। सिख आंदोलन से रिलेशन दिया गया है कि सिख आंदोलन पंजाब में महंतों को हटाने के लिए लाया गया था। अवध किसान आंदोलन के संदर्भ में कहा गया है कि अत्यधिक किराया, अवैध करारोपण और नवीकरण शुल्क जिसने किसानों का जीवन कठिन बना दिया था, इसलिए लाया गया था, मतलब इसलिए यह आंदोलन हुआ था। तो यहाँ पर ये दोनों ही बिल्कुल सही कारण दिए हुए हैं इन दोनों आंदोलनों के, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फिर हम देखते हैं असहयोग आंदोलन से रिलेटेड मुद्दे। कहा गया है स्वराज की प्राप्ति के लिए और जलियांवाला बाग त्रासदी की जांच के लिए और खिलाफत मुद्दा, ये इंपॉर्टेंट इश्यूज थे असहयोग आंदोलन के आने के। तो कौन सा इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा? ये तीनों ही है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं, इसमें कहा गया है निम्नलिखित कारकों में से कौन एक जगह पर तापमान वितरण को नियंत्रित करता है। तो लैटिट्यूड, एल्टीट्यूड, डिस्टेंस उसका सी से, air mass circulation, ocean currents का प्रेजेंस और लोकल जो एस्पेक्ट्स होते हैं वो, यानी स्थानीय पहलू। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट होगा ये सारे छः के छः होंगे, all of the above correct option हो जाएगा। देन इसमें बात कही गई है जैविक चीज़ों को प्रोटीन बनाने के लिए नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है और जल वाष्प हवा में स्थिरता और अस्थिरता को योगदान देता है। तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो भी दोनों है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है। देन कौन से प्रवास के लिए प्रतिकर्ष कारक हैं, यानी कि पुश फैक्टर्स हैं। दो कारक होते हैं, एक होते हैं पुश फैक्टर्स, एक होते हैं पुल फैक्टर्स। ठीक है, तो माइग्रेशन के लिए पुश फैक्टर्स कौन सा है यहाँ पर पूछा गया है, और पुल, इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है कि अगर आपको कहीं से जाना पड़ रहा है कोई क्षेत्र छोड़कर, जैसे आप गांव से अगर शहर जा रहे हैं तो कौन से वो कारण है जो आपको उस दिशा में पुश कर रहे हैं, ठीक है, और पुल जो आपको अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। ठीक है, शहर में ऐसे क्या चीज़ें हैं जो आपको आकर्षित कर रही हैं कि आप गाँव छोड़कर शहर में जाएँ। ठीक है, तो ये मैंने आपको एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश की है। तो यहाँ पर माइग्रेशन के लिए जो pull factor, sorry push factors हैं वो उसमें कहा गया है महामारी, पर्यावरण सुरक्षा, बेरोजगारी, असुरक्षा, धार्मिक स्वतंत्रता। तो कौन सा कारण होगा इसमें? इसमें ऑप्शन सी होगा वन थ्री एंड फोर, यानी वन महामारी, बेरोजगारी और असुरक्षा, ये हमारे प्रतिकर्ष कारक हैं यानी पुश फैक्टर्स। बाकी पर्यावरण की सुरक्षा और धार्मिक स्वतंत्रता ये हमारे पुल फैक्टर्स होंगे। ठीक है, फिर इसमें बात की गई है कि पन्ना, पल्ली और नगला ये किस बस्ती के स्थानीय नाम है। तो ये कौन सी बस्ती के स्थानीय नाम है? ये हैं पूर्वा बस्तियों के, यानी कि हैमलेटेड सेटलमेंट की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सा वलित पर्वत का उदाहरण है, यानी कि फोल्डेड माउंटेन्स का कौन सा उदाहरण होगा यहाँ पर। ऑप्शंस दिए गए हैं आल्प्स, अपलेशियन और यूराल और हिमालय, ये सभी फोल्डेड माउंटेन्स हैं, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। फिर इसमें कहा गया है कौन सी हिमनद द्वारा बनाई गई निक्षेपित भू आकृति है, एस्कर, ड्रमलिन, मोरेन्स। तो कौन सी होगी इसमें से? ये तीनों ही एस्कर की, ओ सॉरी, ग्लेशियर की डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स हैं। आगे बढ़ते हैं, मैंग्रोव से रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है तटीय खारे पानी में ये उगते हैं और ये ट्रॉपिक्स और सब ट्रॉपिक्स यानी कि उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में होते हैं और हेलोफाइट्स भी कहा जाता है इनको, राइट। और फिर कहा गया है जलयुक्त कीचड़ के कम ऑक्सीजन की स्थिति के लिए ये अनुकूल होते हैं, नमक सहनशीलता इसमें नहीं होती है। तो देखिए इसमें कौन सा पॉइंट हमारा सही है। टॉप जो बाकी पॉइंट्स हैं वो सारे सही हैं, one two three and four, लेकिन इसमें नमक सहनशीलता नहीं होती, ऐसा कैसे संभव है जब ये खारे पानी में उगते हैं, राइट। तो ये स्टेटमेंट हमारा गलत है क्योंकि इसमें नमक सहनशीलता होती है। ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देख लेते हैं, कालेश्वरम लिफ्ट सिंचाई योजना के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है ये तेलंगाना में है और कृष्णा और प्राणहिता नदियों के संगम पर शुरू हुई है ये परियोजना और ये राज्य के पिछड़े क्षेत्रों में पानी और सिंचाई के लिए उपयुक्त है। तो यहाँ पर जो हमारा इनकरेक्ट पॉइंट है वो है ऑप्शन पॉइंट नंबर टू, क्योंकि कृष्णा नहीं गोदावरी और प्राणहिता नदी के बीच में शुरू हुई है, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। फिर आगे बढ़ते हैं, भारतीय मानसून को प्रभावित करने वाली विभिन्न घटनाएँ, जेट स्ट्रीम, हिंद महासागर द्विध्रुव और मैडन जूलियन आइस ऑक्सीलेशन। तो इसमें कौन सा पॉइंट हमारा करेक्ट होगा? ये सारे ही अफेक्ट करते हैं, वेरियस फिनोमिनास हैं जो अफेक्ट करते हैं इंडियन मानसून को। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। कि इस क्वेश्चन में कहा गया है कि दक्षिणी चीन सागर में चीन के क्षेत्रीय विवाद किन किन आइलैंड से रिलेटेड है। तो यहाँ पर खत्म नहीं हो गए हैं, यहाँ गलत लिखा हुआ है आर ओवर, ये हिंदी में इसको खत्म कर लिख दिया गया है, ये गलत है। किस किस द्वीप के संदर्भ में विवाद है? तो स्प्रैटली द्वीप समीप समूह, पारासेल द्वीप समूह और स्कारबोरो शोल, तो इन तीनों के ही संदर्भ में विवाद है और जो भी कंट्रीज हैं आसपास साउथ चाइना सी में उन्हीं से रिलेटेड है ये विवाद। आप चाहे तो इसको एक बार मैप में चेक कर सकते हैं। यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। आगे देखते हैं, इसमें कहा गया है कौन सा अफ्रीकी देश लाल सागर के तट पर स्थित है? मिस्र, सूडान, इरिट्रिया और जिबूती। तो फर्स्ट थ्री जो है वो स्थित है, जिबूती स्थित नहीं है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा B, one two and three. Then आगे बढ़ते हैं, 2011 के जनगणना के संबंध में पॉइंट्स दिए गए हैं। भारत का लिंगानुपात 945 है और दूसरे स्टेटमेंट में कहा गया है पुरुष और महिला साक्षरता के बीच में अंतर 16.3 परसेंट का है। भारत का सबसे अधिक आबादी वाला जिला थाने बताया गया है महाराष्ट्र में और सबसे कम आबादी वाला जिला दिबांग घाटी बताया गया है। दिबांग घाटी कहाँ पर लोकेटेड है? तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? सेकेंड, थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट्स हमारे बिल्कुल करेक्ट हैं। यहाँ पर 945 ना होकर जो लिंगानुपात है वो कितना है? 943, इसलिए पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। सेकंड, थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट्स हमारे करेक्ट है। और जो दिबांग घाटी है वो कहाँ पर लोकेटेड है? ये लोकेटेड है अरुणाचल प्रदेश में। तो कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा? इसमें एक्चुअली हमें बताना है कौन सा ऑप्शन गलत है। तो गलत है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ये केवल पहला वाला ही गलत है। फिर आगे देखते हैं, 2011 की जनगणना से रिलेटेड नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि बिहार में न्यूनतम पुरुष पुरुष साक्षरता की बात हो रही है यहाँ पर, बिहार में है, और लक्षद्वीप की साक्षरता दर जो है वो दादरा और नगर हवेली से अधिक है। केरल में अधिकतम बाल लिंगानुपात है। तो यहाँ पर हमें सही स्टेटमेंट बताना है, कौन सा स्टेटमेंट हमारा करेक्ट होगा? करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा हमारा first and second. Third statement incorrect है क्योंकि केरल में नहीं, बाल लिंगानुपात जो अधिकतम है वो पाया जाता है अरुणाचल प्रदेश में, राइट। तो यहाँ पर ऑप्शन जो हमारा करेक्ट है वो हो जाएगा सी। देन नेक्स्ट देख लेते हैं, इसमें हमें आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है राज्यों को उनकी जनसंख्या के आधार पर जनगणना 2011 के हिसाब से। देखिए यहाँ पर थोड़ी नंबरिंग में गलती है, सेवेंटी नाइन्थ क्वेश्चन है यहाँ पर, यहाँ पर 80 लिख गया है, ये भी सेवेंटी नाइन्थ होगा। तो जो हमारा करेक्ट ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी three two and one, Sikkim, Mizoram और Arunachal Pradesh. Then next question की तरफ बढ़ते हैं, एटी क्वेश्चन की तरफ। फिर जनगणना से संबंधित क्वेश्चन है। इसमें कहा गया है निम्नलिखित राज्यों को उनके लिंगानुपात के संबंध में घटते हुए क्रम में व्यवस्थित करें। तो इसमें हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा option number C, option number C two one three and four, Punjab, Sikkim, Jammu Kashmir, then Haryana. ठीक है, देखिए अब जो लिंगानुपात से रिलेटेड क्वेश्चन हैं उनको थोड़ा ध्यान से देखिएगा, और जो जनगणना के क्वेश्चंस आते हैं वो स्ट्रेट नहीं आते हैं, वो ऐसे ही घुमाकर आते हैं, तो थोड़ा ध्यान से लर्न करते हुए चलिएगा। इसमें बात की गई है, फिर से census से ही रिलेटेड क्वेश्चन है, और कहा गया है धार्मिक समुदायों के आधार पर जनसंख्या के आंकड़ों के अनुसार कुछ कथन दिए गए हैं। कहा गया है कुल जनसंख्या के लगभग 0.2% ने अपने धर्म के बारे में जानकारी नहीं दी है, और कुल जनसंख्या में मुस्लिम आबादी का अनुपात 0.8% बढ़ा है, और कुल जनसंख्या में हिंदू आबादी का अनुपात जो है वो 0.7% बढ़ा है। तो इसमें हमारा करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा होगा? जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो है फर्स्ट और सेकंड। ठीक है, ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं, ये इनकरेक्ट है क्योंकि हिंदू आबादी का अनुपात कुछ घटा है ना कि बढ़ा है, राइट। तो फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट्स यहाँ पर हमारे सही होंगे। आगे बढ़ते हैं, फिर से census से रिलेटेड है। इसमें कहा गया है उत्तर प्रदेश के बारे में हमें बताना है। ग्रामीण क्षेत्रों में बाल लिंगानुपात 906 है और शहरी क्षेत्रों में बाल लिंगानुपात 885 है। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारे बिल्कुल करेक्ट हैं, इनको लर्न कर लीजिएगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देन नेक्स्ट क्वेश्चन में बात की गई है किसके उत्पादन में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर है? मशरूम, करौंदा, फल, फूल और मटर। तो किसके उत्पादन में है फर्स्ट प्लेस पर? ये हो जाएगा one two and five, one two and five, mushroom, करौंदा और मटर इसका आंसर हो जाएगा। देन सी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा।
इस क्वेश्चन में कहा गया है जो चीन है वो दुनिया में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक है और भारत जो है वो उसमें सेकंड नंबर पे आता है। दोनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें कहा गया है भारत यूएसए से ताज़ी सब्जियों और फलों का अधिकतम आयात करता है, मैक्सिमम आयात करता है, और भारत चीन से, चीन से अधिकतम प्रसंस्कृत सब्जियों का यानी जो प्रोसेस्ड वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स होते हैं उनका आयात करता है। तो पहला स्टेटमेंट हमारे यहाँ पर करेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट होगा क्योंकि ये भारत चीन से नहीं अफगानिस्तान से सबसे ज़्यादा प्रोसेस्ड वेजिटेबल्स और फ्रूट्स का आयात करता है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा option number A. Next question है, भारत के संबंध में हमें सही बताना है कौन सा कथन है। दुनिया का सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक है भारत और तीसरा सबसे बड़ा एल्यूमिनियम उत्पादक और चौथा सबसे बड़ा लौह अयस्क का उत्पादक। तो यहाँ पर हमारा जो सही स्टेटमेंट है वो है option number B, two and three. First statement incorrect है क्योंकि ये सेकेंड लार्जेस्ट इस्पात उत्पादक होगा, ना कि फर्स्ट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में कहा गया है विश्व में यूरेनियम उत्पादन के संदर्भ में निम्नलिखित देशों को हमें व्यवस्थित करना है। तो इसका सही क्या होगा? देखिए यहाँ पर प्रोडक्शन की बात हो रही है तो सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन है वो हो जाएगा कजाकिस्तान में, उसके बाद होगा कनाडा में, उसके बाद होगा ऑस्ट्रेलिया में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A one two and three. Then ये सीक्वेंस होगा, प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है कजाकिस्तान में, देन कनाडा में, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया में। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में बात की गई है कि राजस्थान देश का सबसे बड़ा तांबा उत्पादक राज्य है और देश में अधिकतम तांबे के भंडार मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। यहाँ पर जो हमारा करेक्ट स्टेटमेंट होगा वो होगा डी, क्योंकि ये दोनों ही इंटरचेंज हो जाएंगे, यानी कि राजस्थान में सबसे ज़्यादा तांबे के भंडार पाए जाते हैं और मध्य प्रदेश सबसे बड़ा तांबा उत्पादक राज्य है। राइट, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इन राज्यों को उनकी पवन ऊर्जा जो स्थापित क्षमता है उसके संबंध में अवरोही क्रम में हमें लगाना है, यानी कि डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो क्या इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा हमारा? इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा one two three and four, यानी तमिलनाडु, गुजरात, महाराष्ट्र एंड कर्नाटका। देन अगले क्वेश्चन में बात की गई है उत्तर प्रदेश के संबंध में हमें सही कथन चुनना है। कहा गया है भारत में कुल ग्रामीण आबादी का 18.63% उत्तर प्रदेश में रहता है और प्रतिशत के हिसाब से सबसे ज़्यादा ग्रामीण आबादी इसी राज्य में पाई जाती है। तो कौन सा स्टेटमेंट हमारा करेक्ट होगा? सिर्फ पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, दूसरा इनकरेक्ट है, क्योंकि प्रतिशत के हिसाब से सबसे ज़्यादा ग्रामीण आबादी पाई जाती है हिमाचल प्रदेश में। राइट, देन हमें गलत कथन बताना है इसमें। उत्तर प्रदेश में तमिलनाडु से अधिक शहरी आबादी है, देन वेस्ट बंगाल में तमिलनाडु की तुलना में अधिक शहरी आबादी है और नागालैंड में अरुणाचल प्रदेश की तुलना में शहरी आबादी अधिक है। तो इसमें हमारा कौन सा गलत कथन है? जो ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा वो हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए। राइट, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ये, ये पी यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, यानी कि जो सेकंड स्टेटमेंट है वो हमारी इनकरेक्ट है क्योंकि वेस्ट बंगाल में कम है। ठीक है, वेस्ट बंगाल में तमिलनाडु की तुलना में अधिक शहरी आबादी नहीं है, कम शहरी आबादी है तमिलनाडु से। राइट, आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में कहा गया है कि ग्रामीण क्षेत्रों में दशकीय वृद्धि यानी जो डेकेडल ग्रोथ होती है वो छः परसेंट लगभग घट गई है और शहरी क्षेत्रों में ये लगभग तीन परसेंट बढ़ी है। तो इसमें हमारा करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा होगा? केवल पहला स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा, क्योंकि वृद्धि जो हुई है वो ज़ीरो पॉइंट थ्री परसेंट की हुई है, ना कि थ्री परसेंट की। राइट, आगे बढ़ते हैं, इसमें भारत के संदर्भ में हमें देखना है कौन सा कथन गलत है। इसमें फर्स्ट में कहा गया है 69.1 परसेंट महिला आबादी जो है वो ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है और 68.6 परसेंट पुरुष आबादी ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है। कुल आबादी का लगभग 68.9 परसेंट ग्रामीण क्षेत्रों में रहता है। तो इसमें हमारा गलत कथन कौन सा है वो हमें बताना है। इनमें से कोई भी कथन गलत नहीं है क्योंकि ये सारे स्टेटमेंट्स एकदम करेक्ट हैं। देन इसमें कहा गया है कि कौन सी जनगणना शहरों की विशेषता होती है? तो कौन सी जनगणना शहरों की विशेषता होती है, सॉरी, यानी कि census टाउन्स, ठीक है। census टाउन्स में कहा गया है न्यूनतम पैंतालीस सौ की आबादी होनी चाहिए और पुरुष जो है वो कार्यशील आबादी का पचास प्रतिशत गैर कृषि कार्यों में शामिल होना चाहिए। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट हमारा करेक्ट होगा? इनमें से दोनों ही स्टेटमेंट्स इनकरेक्ट हैं क्योंकि जो census टाउन्स होते हैं उसमें आबादी पाँच हज़ार होनी चाहिए और लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट जो पुरुष हैं वो गैर कृषि कार्यों में संलिप्त होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। इसमें कहा गया कौन सा देश पूरी तरह से शहरीकृत है? तो इसको हमें कोड के हिसाब से बताना है कौन सा पूरी तरह से शहरीकृत है। तो ये चारों ही बरमूडा, सिंगापुर, हांगकांग और मकाओ, ये कम्प्लीटली अर्बनाइज्ड हैं, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। फिर 2011 की जनगणना के अनुसार ज़ीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या कुल जनसंख्या का 13.6 परसेंट है और भारत का वार्षिक वृद्धि दर 1.64 परसेंट रही है। इसमें हमारा करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं। इसमें हमको ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड गलत स्टेटमेंट बताना है। पहले में कहा गया राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र ने बेंगलुरु में एक उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया है ब्लॉकचेन तकनीकी से संबंधित, मतलब सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित किया है। और एसबीआई जो है वो केवाईसी का उपयोग करने वाला पहला बैंक है और ब्लॉकचेन पर आधारित प्रेषण की सुविधा प्रदान करता है, मतलब केवाईसी के उपयोग में और रेमिटेंसेस में दोनों में ही ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का उपयोग करता है। उसके बाद इसके तहत क्या होता है, विकेंद्रीकरण होता है, सततता वृद्धि होती है और अनामिता की विशेषताएं हैं, यानी डिसेंट्रलाइजेशन है, परसिस्टेंसी है और एनोनिमिटी है। तो यहाँ पर हमारे तीनों ही स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। फिर देखते हैं अगला क्वेश्चन, दुर्लभ रोगों के बारे में, यानी कि रेयर डिजीजेस से रिलेटेड पॉइंट दिया गया है। पहले में कहा गया है डब्ल्यू एच ओ के अनुसार ये जो बीमारी होती है, रेयर डिजीजेस जो होते हैं, ये एक या उससे कम प्रति एक लाख व्यक्तियों में होती है और ये किसी देश की कुल जनसंख्या के सिक्स टू एट परसेंट के बीच लोग इससे प्रभावित होते हैं। तो इसमें हमारा जो करेक्ट स्टेटमेंट होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ये एक जो होता है, एक या उससे कम, ये होता है ऑन वन थाउजेंड पीपल, ना कि एक लाख व्यक्ति, राइट।
आगे बढ़ते हैं। डार्क नेट के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं, हमें बताना है इसमें तो कौन सा कथन सही है। पहला स्टेटमेंट है कि इंटरनेट का ये वह हिस्सा होता है जिसे पारंपरिक खोज इंजनों के माध्यम से अधिगम नहीं किया जा सकता, यानी हम अगर ट्रेडिशनली सर्च करते हैं नॉर्मली तो इसको एक्सेस नहीं कर सकते हैं। दूसरे में कहा गया है डार्क नेट पर सामग्री कूट रूप में होती है, यानी कि वो एनक्रिप्टेड होती है और ये डार्क वेब का एक हिस्सा है। तो इसमें हमारा जो कथन सही है वो कौन सा होगा? वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारे करेक्ट हैं। फिर आगे देखते हैं, इनसाइट मिशन के संदर्भ में पहला स्टेटमेंट है कि ये पहला मिशन था जो मंगल ग्रह की सतह के नीचे अध्ययन के लिए समर्पित है और ये नासा के डिस्कवरी कार्यक्रम का हिस्सा है। फ्रांस, जर्मनी और ब्रिटेन की अंतरिक्ष एजेंसियों द्वारा ये समर्थित है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये तीनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्ट है। आगे देखते हैं एंडेमिक के बारे में कौन सा कथन गलत है। कहा गया है एक छोटी अवधि के भीतर जीवों के लिए एक महत्वपूर्ण क्षति का कारण बनता है। एंडेमिक कब कहा जाता है कि causes a significant damage to the living organism in a short period of time, और उसके बाद संक्रमण की जो दर होती है वो लगातार बढ़ती है। तो इसमें कौन सा एंडेमिक के संदर्भ में गलत कथन है? वो कथन है सी, यानी कि ये दोनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल गलत हैं। यहाँ पर ये दोनों ही स्टेटमेंट्स जो हैं ये रिलेटेड है एपिडेमिक से, ना कि एंडेमिक से, राइट। ये एपिडेमिक के संदर्भ में करेक्ट है। एंडेमिक क्या होता है, जो ये किसी पर्टिकुलर पॉपुलेशन या रीजन में होता है और इसका रेट ऑफ इन्फेक्शन जो होता है वो कांस्टेंट होता है, राइट। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सक्रिय औषधि सामग्री यानी कि एपीआई, ये काफ़ी ज़्यादा चर्चित रहा है, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स। इससे रिलेटेड स्टेटमेंट में कहा गया है ये दवा उत्पाद का जैविक रूप से सक्रिय घटक है, यानी कि ये बायोलॉजिकली एक्टिव कंपोनेंट है किसी भी ड्रग प्रोडक्ट का, और भारत के 70% जो एपीआई है वो चाइना से इंपोर्ट किए जाते हैं। देन ये दवा उत्पाद का एक प्राथमिक घटक है, यानी कि एक एसेंशियल इंग्रेडिएंट है, प्राइमरी इंग्रेडिएंट है। तो यहाँ पर हमारा जो स्टेटमेंट सही होगा वो होंगे ये तीनों ही, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। फिर स्वर्ण चावल के संबंध में पॉइंट्स दिए गए हैं। ये सामान्य चावल से भिन्न होता है क्योंकि इसमें अतिरिक्त वंशाणु होते हैं, यानी कि एक मक्के से होता है और एक अन्य जीवाणु से, और प्रो विटामिन ए इसके पीले नारंगी रंग के लिए जिम्मेदार होता है। देन इसे तीन साल से अधिक समय तक संग्रहित नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि ये इस अवधि के बाद अपने पोषक तत्वों को खो सकता है। तो यहाँ पर हमारा कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट होगा? यहाँ पर हमारा करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वन एंड टू, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो दिया गया है इसे तीन साल कहा लिखा हुआ है यहाँ पर, लेकिन ये तीन साल ना होकर तीन महीने हैं, थ्री मंथ्स से अधिक समय तक इसे संग्रहित नहीं किया जाना चाहिए।
नेक्स्ट है, इसमें बात की गई है गगनयान मिशन की। पहला स्टेटमेंट है कि सात दिनों के लिए तीन लोगों को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा इसके अंतर्गत, और इसके साथ ही भारत ऐसा करने वाला कौन सा नंबर का देश बन जाएगा? चौथा। और अंतरिक्ष यान को पृथ्वी की निम्न कक्षा में रखे जाने की उम्मीद है, और अंतरिक्ष यात्री जो हैं वो आईएएफ विमान चालक हैं, और G S L V M K three का उपयोग इसमें किया जाएगा। तो इससे रिलेटेड हमारे ये सारे ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट्स आप एक बार देख लीजिएगा। फिर नेक्स्ट है, निम्नलिखित अंतरिक्ष मिशनों को हमें मिलान करना है। तो देख लेते हैं इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। पहले इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, यानी कि होप अंतरिक्ष यान यूएई से, और जो क्लियर स्पेस वन मिशन है ये हो जाएगा यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी से, सॉरी ये हो जाएगा नासा से, इसका मिलन हो जाएगा नासा से, और जो हमारा ड्रैगन फ्लाई मिशन है ये हो जाएगा यूरोपियन स्पेस एजेंसी से, राइट। फिर आगे बात की गई है अग्नि टू मिसाइल की। ठीक है, इसमें कहा गया है ये surface to surface medium range missile है, डीआरडीओ ने इसको डेवलप किया है। जो इसकी मारक क्षमता है वो 2000 किलोमीटर है और ये न्यूक्लियर केपेबल बैलिस्टिक मिसाइल है। यहाँ पर भी सारे स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, ऑप्शन डी सही हो जाएगा इसमें। हमको फूट और माउथ डिजीज़ से रिलेटेड सही स्टेटमेंट बताना है। पहले में कहा गया है कि ये कंटेजियस वायरल डिजीज़ है, दूसरे में इसको जूनोटिक डिजीज़ और तीसरे में इसको कंटेजियस बैक्टीरियल डिजीज़ बताया गया। तो जो सही स्टेटमेंट है वो है statement first, A option correct हो जाएगा। जूनोटिक डिजीजेज वो होते हैं जो एनिमल्स और इंसेक्ट से ह्यूमंस को होते हैं, राइट। नेक्स्ट देखते हैं ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स, इसका मतलब क्या है? पहले में कहा गया है, इसको थोड़ा इंग्लिश में देख लेते हैं, साइंस के टर्म्स इंग्लिश में थोड़े ईजी हो जाते हैं। ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए कहा गया है it is the study and application of electronic devices and systems that source, detect and control light. और दूसरे में कहा गया है it is the study and application of electronic devices and systems that source, detect and control sound. ठीक है, उसके बाद study and application of electronic devices with respect to light. तो यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट हमारा करेक्ट होगा? ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स का मतलब क्या होता है? यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ये साउंड के रिस्पेक्ट में नहीं हो सकता ऑब्वियसली, ऑप्टो हमेशा लाइट के रिस्पेक्ट में ही यूज होता है। आगे देखते हैं Indian regional navigation satellite system, यानी कि भारतीय क्षेत्रीय नौवहन उपग्रह प्रणाली। इसके बारे में कहा गया है कि इसमें सेवन सैटेलाइट्स यानी उपग्रह हैं और इसमें स्टैंडर्ड पोजिशनिंग सर्विस प्रदान करेगा ये, और ये रिस्ट्रिक्टिव सर्विस भी प्रोवाइड करेगा। तो कौन सा स्टेटमेंट हमारा करेक्ट होगा यहाँ पर? यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी उपरोक्त सभी। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
इसमें बात की गई है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है विद रिस्पेक्ट टू वायरस यानी विषाणु के संबंध में। पहले में कहा गया है इसका जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो या तो डीएनए से बनता है या आरएनए से। दूसरे में कहा गया है एक प्रोटीन कोट होता है जिसको कैप्सिड कहा जाता है, ये सराउंड करता है इसके जेनेटिक मटेरियल को। फिर कहा गया है एनवेलप्ड जो वायरसेस होते हैं ये केवल सर्वाइव कर सकते हैं अंडर स्पेशल कंडीशंस। तो इसमें हमारा करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी तीनों ही स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। इस क्वेश्चन में एलसीए तेजस से रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है इसका मैन्युफैक्चरर डीआरडीओ है, 2200 किलोमीटर प्रति घंटा इसकी स्पीड है और single engine multi role light combat aircraft है और इसने रिप्लेस किया है मिग 21 प्लेन्स को। तो पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि इसका मैन्युफैक्चरर एच ए एल है। बाकी ये तीनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये काफ़ी ज़्यादा अभी रिसेंटली न्यूज़ में रहा है इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। सिर्ट वन से रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। ये रिसेंटली अभी न्यूज़ में था। इसमें कहा गया ये एक एंजाइम है जो कंट्रीब्यूट करता है सेलुलर रेगुलेशन में और its level increases during fasting. Fasting के समय इसका लेवल इंक्रीज हो जाता है। इसका ओवर एक्टिवेशन या अंडर एक्टिवेशन से डिजीज़ हो सकता है और ये एक हार्मोन इसमें बताया गया है जो सेलुलर रेगुलेशन में कंट्रीब्यूट करता है। तो first, second and third statements हमारे यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे। ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन नंबर ए। ये एक हार्मोन नहीं है, एंजाइम है, राइट। फिर आगे देखते हैं। एजर्शन और रीजन का स्टेटमेंट है। इसमें कहा गया है सैनिटाइजर में कम से कम 60% अल्कोहल होना चाहिए और हैंड सैनिटाइजर में जो मौजूद अल्कोहल होता है वो विषाणु के लिपिड आवरण को भंग कर देती है, जिससे विषाणु निष्क्रिय हो जाता है। तो इसमें हमारा स्टेटमेंट और जो रीज़न दिया गया है ये दोनों ही सही है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा ए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। डब्ल्यू एच ओ ने डिक्लेयर कर दिया है पेंडेमिक डिजीज़ को, कोरोना वायरस डिजीज़ को। तो अब पेंडेमिक कब डिजीज़ को डिक्लेयर किया जा सकता है, उसके लिए कुछ कंडीशंस होती हैं। तो पहले में कहा गया है कि एक नया डिजीज़ होना चाहिए, पहली कंडीशन है, और इसका साइमल्टेनियस ट्रांसमिशन हो जा, होना चाहिए पूरी दुनिया में। तो कौन सी कंडीशन होनी चाहिए इसमें से? ये दोनों ही कंडीशन होनी चाहिए, तभी किसी डिजीज़ को पेंडेमिक घोषित किया जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, ऊर्जा दक्षता ब्यूरो के संबंध में पॉइंट्स दिए गए हैं। कौन सा कथन सही है ये बताना है। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत। इसको क्रिएट किया गया था एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट 2001 के तहत। तो यहाँ पर भी दोनों स्टेटमेंट्स हमारे करेक्ट हैं। ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही। आगे बढ़ते हैं। Salim Ali centre for ornithology and natural history, जिसको सेकॉन भी कहा जाता है, ठीक है, इससे संबंध में पॉइंट्स दिए गए हैं। पहला कहा गया है यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्टर जो होते हैं वो सेकॉन सोसाइटी के प्रेसिडेंट यानी कि अध्यक्ष होते हैं।
और दूसरा स्टेटमेंट है कि ये तमिलनाडु में स्थित है। ये दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारे करेक्ट है, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C. Then next question की तरफ बढ़ते हैं। इसमें बात की गई है पखुई टाइगर रिजर्व की। ये कहा गया है, पहला स्टेटमेंट है कि कामेंग नदी और पेके नदी से घिरा हुआ है ये, और दूसरे में कहा गया है बंगाल टाइगर, भारतीय तेंदुआ, एशियाई जैकाल इसमें उल्लेखनीय जीवों में से एक है। देन नागालैंड सरकार रिजर्व के मध्य क्षेत्र से एक राजमार्ग बनाने की योजना बना रही है। इसमें हमको गलत कथन बताना है, कौन सा गलत है। तो यहाँ पर जो गलत कथन है वो हो जाएगा स्टेटमेंट थ्री, क्योंकि यहाँ पर नागालैंड सरकार नहीं, अरुणाचल प्रदेश की सरकार इसके मध्य क्षेत्र से राजमार्ग बनाने की योजना बना रही है, तभी ये न्यूज़ में था। तो ये हमारा इस कहाँ पर लोकेटेड है? अरुणाचल प्रदेश में। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देन इसमें बात की गई है, कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, इनको देख लेते हैं। कहा गया है इंडिया की जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है रिन्यूएबल एनर्जी की, यानी कि अक्षय ऊर्जा की, वो 86 वॉट है और सोलर एनर्जी की 34 वॉट है, विंड एनर्जी की 38 वॉट है और इंडिया का एम है कि 175 गीगावाट एनर्जी जो है उसको रिन्यूएबल एनर्जी को अचीव करना है 2022 तक। देखिए यहाँ पर मैंने वॉट बोल दिया है, लेकिन यहाँ पर गीगावाट है, तो थोड़ा ध्यान दे दीजिएगा। और उसके बाद इंडिया एम कर रहा है साढ़े चार सौ gigawatt of renewable energy by twenty thirty. तो यहाँ पर हमारा कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा? ये सारे स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्ट है, आप इनको देख लीजिए और रट लीजिए। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। देन यूनेप से रिलेटेड स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, यानी कि यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंटल प्रोग्राम। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा में बताया गया है और कहा गया है ये डिपेंड करता है वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन में for 50 percent of its funding, 50% तक के वित्त पोषण के लिए ये स्वैच्छिक योगदान पर निर्भर है। इसकी गवर्निंग बॉडी कौन सी है? यूएनईए, ठीक है। और कहा गया है चैंपियंस ऑफ अर्थ अवार्ड इसी के द्वारा दिया जाता है। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर बी। तीसरा और चौथा स्टेटमेंट सही है, पहला और दूसरा गलत है क्योंकि इसका जो हेडक्वार्टर है वो नायरोबी में है। अब ये बताइए कि नायरोबी कहाँ की कैपिटल है, इसको कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। और ये 50% नहीं, लगभग 95% वित्त पोषण के लिए स्वैच्छिक योगदान पर निर्भर रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट होगा। आगे बढ़ते हैं। बात की गई है वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की, विश्व मौसम संगठन। पहले में कहा गया ये एक इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि अंतर सरकारी संगठन। दूसरे में कहा गया ये यूएन की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, विशेष एजेंसी है, इसका मुख्यालय जेनेवा में बताया गया है। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तीनों ही स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स किसके द्वारा पब्लिश किया जाता है? Germanwatch, Climate Action Network International, New Climate Institute और यूनेप। तो ये फर्स्ट थ्री के द्वारा किया जाता है, यूनेप के द्वारा नहीं किया जाता है। यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी टू, थ्री एंड फोर।
देन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यूएनएफसीसीसी का सीओपी यानी कन्वेंशन ऑफ पार्टीज जो है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, उससे रिलेटेड हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। यूएनएफसीसी का फुल फॉर्म क्या है? United Nations Framework Convention on Climate Change. तो यहाँ पर पहला स्टेटमेंट जो दिया गया है वो कहा गया है सीओपीपी, जो सीओपी 22 है उसमें जलवायु और सतत विकास के लिए मराकेश घोषणा पत्र जारी किया गया था। और उसके बाद कहा गया है तालानाओ जो डायलॉग है सीओपी 23 से संबंधित है और सीओपी 24 जो था 2018 में कोटोविस में हुआ और सीओपी 25 का आयोजन चिली में हुआ। तो ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज से रिलेटेड हमें पॉइंट्स दिए गए हैं। इसमें इनकरेक्ट कौन सा है? इसमें जो इनकरेक्ट है वो है हमारा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि 25 का आयोजन चिली में नहीं मैड्रिड में हुआ था, मैड्रिड स्पेन में, लेकिन इसकी प्रेसिडेंसी किसने की थी? चिली ने की थी। ठीक है, देन आगे देखते हैं। इस क्वेश्चन में बात की गई है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की, जो कई बार क्वेश्चंस में आता है, पेपर्स में पूछा जाता है। पहले में कहा गया है ये एकमात्र संयुक्त राष्ट्र की संधि है जिसे सभी 197 सदस्यों सदस्यों द्वारा अनुमोदित किया गया है और किगाली समझौते के द्वारा 2016 में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में संशोधन किया गया था। तो यहाँ पर ये दोनों ही स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से देखिएगा। आगे बढ़ते हैं, इसमें प्रजाति को उनके आईयूसीएन के स्टेटस से मिलाना है, तो कौन सा मैच होगा यहाँ पर देखना है, कौन सा करेक्टली मैच दिया हुआ है। तो जो करेक्टली मैच हमें दिए हुए हैं वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। ये सारे ही करेक्टली मैच्ड हैं, यानी कि जो गंगा डॉल्फिन है वो एक एंडेंजर्ड है और इरावाडी जो डॉल्फिन है वो एंडेंजर्ड है और हुबारा बस्टर्ड वल्नरेबल की कैटेगरी में आएगा और ओरांगूटन जो है वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। ठीक है, देन आगे बढ़ते हैं, सिंगल यूज प्लास्टिक। देखिए इसके संबंध में कहा गया है ये निपटान योग्य प्लास्टिक को संदर्भित करता है जो आमतौर पर पैकेजिंग के लिए उपयोग की जाती है और पुनर्चक्रण के पूर्व केवल एक बार ही इसका उपयोग किया जाता है। और ये जो एकल उपयोग यानी कि सिंगल यूज़ है, सिंगल यूज़ प्लास्टिक है, इसके लिए कोई भी निश्चित परिभाषा नहीं है। तो इसमें से ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारे बिल्कुल करेक्ट हैं, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। फिर हम बढ़ते हैं आगे, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। पहले में कहा गया है ये Water Prevention and Control of Pollution Act 1974 के अंतर्गत गठित हुआ था। दूसरे में कहा गया है ये प्रोवाइड करता है टेक्निकल सर्विसेज कौन सी मिनिस्ट्रीज को, Ministry of Environment and Forest under the provisions of Environment Protection Act 1986। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर हमारा सही है? जो स्टेटमेंट सही है वो दोनों ही सही है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, फिर हम देखते हैं इसमें बात की गई है which is a category of protected areas जो इंट्रोड्यूस किए गए थे Wild Life Protection Amendment Act 2002 के अंतर्गत। कौन सी कैटेगरी इंट्रोड्यूस की गई थी, कौन सा जो संरक्षित क्षेत्र है उसको इंट्रोड्यूस किया गया था। तो पहला कौन सा दिया गया है, संरक्षण रिजर्व यानी कंजर्वेशन रिजर्व, फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, उसके बाद नेशनल पार्क्स, उसके बाद राष्ट्रीय संरक्षण क्षेत्र नेशनल कंजर्वेशन जोन्स। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पर हमारा कंजर्वेशन रिजर्व्स, ऑप्शन ए यानी संरक्षण रिजर्व।
देखिए, इसमें कहा गया है कोलेरू झील में कौन सा पक्षी अभ्यारण्य है जो दो प्रवासी पक्षियों के लिए एक सुरक्षित प्रजनन स्थल बन गया है? तो कौन सा होगा कोलेरू झील में कौन सा पक्षी अभ्यारण्य है जो दो प्रवासी पक्षियों के लिए एक सुरक्षित प्रजनन स्थल बन गया है? इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी अटापाका पक्षी अभ्यारण्य। देन आगे बढ़ते हैं, इसमें बात की गई है कौन सा इसमें क्रिटिकली एंडेंजर्ड एनिमल है इंडिया का। ठीक है, तो क्रिटिकली एंडेंजर्ड कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ये तीनों ही क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, यानी कि नामदफा फ्लाइंग स्क्वेरल जो है और केरला का इंडियन फ्रॉग और फायर कोरल्स। देन वन आवरण में अधिकतम कमी किन राज्यों में देखी गई है? वन आवरण में मैक्सिमम लॉस कहाँ पर देखा गया है? तो ये देखा गया है मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश एंड मिजोरम में। ठीक है, one two and three option correct हो जाएगा। ए ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही है। फॉरेस्ट कवर जो जम्मू कश्मीर में है वो इंक्रीज हुआ है, ना कि डिक्रीज हुआ है। ठीक है, फिर वैश्विक तापन क्षमता के बढ़ते क्रम में हमें निम्नलिखित गैसों को व्यवस्थित करना है। तो कौन सा हमारा सीक्वेंस करेक्ट होगा यहाँ पर? करेक्ट सीक्वेंस हो जाएगा one two three and four, यानी कि C O two, C H four, N two O और एच सी एफ सी, ये ऑप्शन हमारा करेक्ट है, यही सीक्वेंस करेक्ट होगा। फिर नेक्स्ट है लघु वित्त बैंक और पेमेंट्स बैंक स्थापित करने के लिए आरबीआई ने कौन से दिशा निर्देश दिए हैं? इसमें कहा है जो न्यूनतम पूंजी आवश्यकता होगी यानी मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट वो 100 करोड़ की होगी और प्रमोटर का योगदान पहले पाँच वर्षों के लिए कम से कम कितना होना चाहिए? फोर्टी प्रतिशत का, फोर्टी परसेंट का। तो यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर ऑप्शन सी। ये दोनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं। देन सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड, इसमें कहा गया है इसको इशू करता है आरबीआई रुपीज़ में, जो जारी इसको रुपए में किया जाता है और सोने के ग्राम में ये वर्णित होते हैं। ठीक है, और केवल निवासी भारतीय संस्थाओं को बिक्री का इसकी अधिकार है और न्यूनतम निवेश सीमा इसकी दो ग्राम है। निवेश की अधिकतम सीमा कितनी है? पचास ग्राम। यहाँ पर हमारा जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वन टू थ्री सही है। अधिकतम सीमा कितनी हो जाएगी यहाँ पर? पाँच सौ ग्राम, ना कि पचास ग्राम। ठीक है, फिर इसमें बात की गई है पीपीपी model की। पीपीपी model के अंदर कौन, कौन से मॉडल्स आते हैं? बीओटी टोल model और दूसरे में बीओटी एन्युटी और तीसरा है ईपीसी model और थर्ड है एचएएम model.
देखिए ये पीपीपी मॉडल्स क्या होते हैं? ये होते हैं पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। आपको पता है जब गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर मिलकर किसी प्रोजेक्ट को कंप्लीट करते हैं तो उसको पीपीपी model पे आधारित कहते हैं। ये सभी इसका, ये पीपीपी मॉडल्स के अंतर्गत ही आते हैं। बीओटी का फुल फॉर्म क्या होता है? बिल्ट ऑपरेट एंड ट्रांसफ़र। तो इसके अंदर ये दो टाइप के होते हैं, एक होता है टोल, एक दूसरा होता है एन्युटी के आधार पर, और पहला हो गया टोल। और ये ईपीसी का फुल फॉर्म क्या होगा? ये हो जाएगा हमारा engineering procurement and construction model. और एचएएम जो होता है ये बीओटी और ईपीसी model का हाइब्रिड फॉर्म होता है, इसीलिए इसका नाम है हाइब्रिड एन्युटी model. इसमें डिफरेंस क्या होता है? कुछ में सरकार की ज़्यादा जिम्मेदारी होती है, रिस्क कवर होता है, और कुछ में प्राइवेट सेक्टर का। ठीक है, तो इसको हम डिटेल में कवर नहीं कर रहे हैं, मैंने थोड़ा सा आइडिया दे दिया है आपको। यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, फिर नेक्स्ट देखते हैं, इसमें बात की गई है ग्रोथ रिसेशन टर्म की। पहले में कहा गया है ये ऐसी अर्थव्यवस्था है जो इतनी धीमी गति से बढ़ रही है जितनी नई नौकरियाँ जुड़ रही हैं उससे कहीं अधिक रोजगार खो रहे हैं। उसके बाद कहा जा रहा है ऐसी अर्थव्यवस्था है जो धीमी गति से बढ़ रही है किंतु अधिक नई नौकरियाँ पैदा हो रही हैं। और फिर कहा जा रहा है कि ऐसी अर्थव्यवस्था है जो तेज़ गति से बढ़ रही है और उससे ज़्यादा नौकरियाँ जा रही हैं जितनी पैदा हो रही हैं। तो वृद्धि मंदी इसको कहा गया है। तो इसमें हमारा जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो है हमारा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। यानी कि ये ऐसी अर्थव्यवस्था है जो इतनी धीमी गति से बढ़ रही है कि जितनी नई नौकरियाँ जुड़ रही हैं उससे कहीं अधिक रोजगार जो है वो खो रहे हैं, राइट। देन राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम यानी नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, पहला स्टेटमेंट है कि ये दुनिया का सबसे बड़ा सामाजिक कल्याण कार्यक्रम है और ये सब्सिडाइज्ड खाद्यान्न के लिए लगभग बयासी करोड़ लोगों को कानूनी अधिकार प्रदान करता है। 50% ग्रामीण और 75% शहरी आबादी इसमें शामिल होगी। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट स्टेटमेंट है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी फर्स्ट एंड सेकंड सही है, थर्ड स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि ये ग्रामीण आबादी 75% और शहरी आबादी 50% को कवर करेगा, राइट। इसमें हमने देख लिया है कि हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देन अगले क्वेश्चन में बात की गई है इनमें से कौन सा ई कॉमर्स के संबंध में गलत है। पहले में कहा गया है ग्रोफर्स जो है, ग्रोफर्स जैसी जो कंपनी है वो एग्जाम्पल है इन्वेंट्री बेस्ड model का, और जो अमेजॉन जैसी कंपनी है वो मार्केट प्लेस आधारित model का उदाहरण है। तो कौन सा स्टेटमेंट सही है? ये दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं और यहाँ पर हमसे सही नहीं गलत स्टेटमेंट पूछा गया है, इसलिए ऑप्शन जो हमारा होगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि दोनों ही बिल्कुल सही हैं। देन अंतर्राष्ट्रीय समझौते के बैंक्स यानी कि बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट, ठीक है, इससे रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है केंद्रीय बैंकों के स्वामित्व वाली एक अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्था है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? बेसल में, ठीक है। तो ये इससे रिलेटेड ये दोनों ही स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। सरल इंडेक्स जो है वो किसके द्वारा रिलीज होता है? ये रिलीज होता है ministry of new and renewable resources, ठीक है। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इसका फुल फॉर्म मैं बता देती हूँ आपको, इसका फुल फॉर्म होगा state rooftop solar attractiveness index, ठीक है। फिर हमें बताना है गलत कथन कौन सा है, इसमें से गलत कौन सा सुमेलित है। पहला दिया गया है राजा चेलैया समिति भारत में कर सुधार से, भगवती समिति बेरोजगारी और लोक कल्याण से, और केवी कामत पैनल रेलवे पुनर्गठन से। यह सभी सही है। ऑप्शन सी हमारा इनकरेक्ट होगा क्योंकि केवी कामत पैनल जो है ये सुमेलित है एमएसएमई सेक्टर से, ठीक है, एमएसएमई सेक्टर से होगा। फिर आगे देखते हैं इन राज्य और उनका जो भूमि रिकॉर्ड का डिजिटल करने की जो पहल है उसको हमें बताना है कौन सी सही सुमेलित है। कर्नाटक का दिया गया है भूमि परियोजना, आंध्र प्रदेश का भूधार और महाराष्ट्र का महाभूलेख। तो इसमें तीनों ही सही हैं, ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा option A one two and three.
फिर बजट 2020-21 के संबंध में कहा गया है कि 2020-21 के लिए जो सकल घरेलू उत्पाद की नॉमिनल वृद्धि होगी वो 10 प्रतिशत अनुमानित है, यानी कि नॉमिनल ग्रोथ ऑफ जीडीपी कितनी एस्टिमेटेड है 10 परसेंट। और 2020-21 के लिए अनुमानित राजकोषीय घाटा फिस्कल डेफिसिट 3.5 परसेंट है। यहाँ पर हमारे दोनों स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फिर बजट 2020-21 के लिए जो प्रमुख विषय हैं वो aspirational India, economic development, caring society यानी आकांक्षी भारत, आर्थिक विकास और केयरिंग सोसाइटी, ये तीनों ही हैं, तो यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये लर्न कर लीजिएगा क्योंकि बहुत पॉसिबिलिटी है इसको पूछे जाने की। फिर आता है आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार भारत ने आर्थिक स्वतंत्रता बढ़ाने में महत्वपूर्ण प्रगति की है, लेकिन इसके बाद भी अभी भी जर्जर अर्थव्यवस्था के रूप में इसको गिना जाता है, जो किस सूचकांक से स्पष्ट होता है ये बताना है। पहला कौन सा सूचकांक दिया गया है? आर्थिक स्वतंत्रता का सूचकांक, वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता का सूचकांक, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस या ए और बी दोनों। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी, इन दोनों के माध्यम से ऐसा स्पष्ट होता है। फिर देखते हैं आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के संदर्भ में कहा गया है कि राज्य और केंद्र सरकारों द्वारा ऋण माफी की गई है, जिससे पहला स्टेटमेंट दिया गया है कृषि उत्पादकता पर नगण्य प्रभाव पड़ा है, ये कहा गया है, और इससे तभी सहायता प्राप्त होती हुई है जब लाभार्थी वास्तव में व्यथित हो, तभी इससे जो सहायता है वो प्राप्त हुई है ऋण माफी से। तो इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही होगा हमारा? ये दोनों ही बातें बिल्कुल सही है, ऐसा ही कहा गया है आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 में। ठीक है, देन आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार चीन की तुलना में भारत के निर्यात में निर्यात के कम प्रदर्शन के कारण क्या बताए गए हैं? कहा गया है चीन के पास उत्पादों की विशेषज्ञता है, जबकि भारत के पास उत्पाद का विविधीकरण है, मतलब वेराइटीज़ तो हैं लेकिन स्पेशलाइजेशन की कमी है इंडिया के पास। पहला स्टेटमेंट है। दूसरे में कहा गया है चीन की वैश्विक मूल्य चेन में अधिक उच्च स्तर की भागीदारी है। जो वैश्विक मूल्य की मूल्य चेन है यानी कि ग्लोबल वैल्यू चेन में higher level of level of participation है। फिर कहा गया चीन में छोटे पैमाने पर संचालन होता है, तो कौन सा स्टेटमेंट हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा? जो इकोनॉमिक सर्वे 2019-2020 में कहा गया है, रीज़न दिया गया है, उसमें हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो थर्ड स्टेटमेंट है वो कैसे करेक्ट हो सकता है जबकि हमें पता है कि छोटे पैमाने में नहीं, चीन में तो काफ़ी बड़े पैमाने पर संचालन होता है, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, एसडीजी के संबंध में यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के संबंध में इकोनॉमिक सर्वे 2019-20 में क्या कहा गया है? कहा गया है कि लक्ष्य जो विशेष ध्यान देने की मांग करते हैं वो है शून्य भूख, लिंग समानता और सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा, और इसमें पांच एसडीजी लक्ष्यों में इंडिया ने सराहनीय प्रदर्शन किया है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, लेकिन ये गलत है क्योंकि शून्य भूख और लिंग समानता में तो ध्यान देने की बात कही गई है, लेकिन अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी में ऐसी कोई भी बात नहीं कही गई है। ठीक है, तो केवल दो उसमें की गई है।
आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें कहा गया है आर्थिक सर्वेक्षण ने एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट यानी कि आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 की आलोचना की है, क्योंकि ये आर्थिक स्वतंत्रता पर अंकुश लगाता है और बाजार तंत्र को विकृत करता है। ये दोनों ही बातें बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अब हम आते हैं अपने test के लास्ट क्वेश्चन पर। इसमें एमएसएमई सेक्टर के संबंध में कहा गया है ये कंट्रीब्यूट करता है लगभग 45% मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट में और 40% एक्सपोर्ट में और 28% जीडीपी में। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं एमएसएमई सेक्टर से रिलेटेड। आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा, एंड अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर कीजिएगा एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। Thank you so much.